गुड इवनिंग। एक्चुअली ये जो good evening, good afternoon, good morning, नमस्कार, प्रणाम, ये सब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसका कि यूज होता है। अब ये है कि बिहार के लिए इसमें सबसे सुटेबल कौन सा है। बिहार के लिए क्योंकि अभी चल रहा है ना bpsc 69th का मॉक इंटरव्यू चल रहा है। कल 38 लोग थे, सवेरे 10 बजे से शुरू हुआ था, शाम हो गया था। तो वहाँ पे ये देखने को मिलता है कि जैसे आए तो आए तो भाई क्या, किस तरीके से आप विश कर रहे हैं। तो दिल्ली में तो चल जाता है, आप गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून, लेकिन जनरली क्या होता है, गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून बोलने में एक सबसे बड़ा रिस्क ये होता है कि जब आप bpsc के अंदर जाते हैं इंटरव्यू देने के लिए, तो उस समय बहुत बड़ा रिस्क होता है कि गुड आफ्टरनून गुड इवनिंग के जगह की जगह पे गुड मॉर्निंग हो जाए। और ऐसे बड़े सारे लोगों के साथ होता है। दरवाजा खोला आपने, पूछा मैं आई, और उसके बाद जैसे ही गए तो प्रेशर है, और सोचो कितना सारा, कितना सारा बाउंडर आपके ऊपर अचानक से आया है। अब उसके बाद का हर स्टेप मॉनिटर्ड है, क्या आप बोल रहे हैं, कैसा आप व्यवहार कर रहे हैं, ये सब कुछ मॉनिटर्ड है। और 120 नंबर का इंटरव्यू है, अगर उसमें 85 नंबर आ गया तो आप रोल नंबर आपका जरूर दिखेगा लिस्ट में 85। आप चूंकि मान लो कट ऑफ है पाँच, चार सौ पचपन अगर कट ऑफ है तो उसके ऊपर 85 मार्क्स आ जाता है, तो आपका रोल नंबर गारंटेड दिखेगा। मिनिमम जो कट ऑफ इंटरव्यू का जो मार्क्स आया है 84, 85 इसी पे आता है। इसका मीनिंग है कि 120 में, और नंबर कितना तक आता है, नंबर 100 नंबर तक आता है। 120 में 100 नंबर तक इंटरव्यू में आता है, और आपको 85 का बेसिक एक रेंज है। और लोगों को आता भी है, 100 नंबर भी आता है, 85, 90 भी आता है, उससे कम भी आता है, तीनों तरह के मार्क्स आते हैं, 60 नंबर भी आता है। तो bpsc में क्या है कि जो मार्क्स का, इंटरव्यू के मार्क्स है, उसका क्राइटेरिया बिल्कुल फिक्स है। क्राइटेरिया फिक्स है मतलब कि आप गए, जाकर के आपने सही ढंग से विश किया। और लड़कियों के लिए सबसे अच्छा जो तरीका होता है बिहार का, वैसे स्टैंडर्ड जो न-, विश है, नमस्कार जो वो विश है वो प्रणाम है। वहां पे सारे ब्यूरोक्रेसी में प्रणाम ही चलता है। नमस्कार को दूसरे तरीके से लिया जाता है। नमस्कार मतलब बराबर के लोगों को नमस्कार किया जाता है। आप वही इलाहाबाद में जाएंगे तो वहां नमस्कार चलेगा, नमस्कार सर। लेकिन बिहार में हर जगह कहीं भी जूनियर जो अधिकारी अपने से सीनियर अधिकारी को प्रणाम सर, प्रणाम सर, प्रणाम सर, यही चलता है।
एक होता है। तो लड़कियों के लिए तो सबसे अच्छा विषय है कि बड़े अच्छे से आराम से ऐसे जैसे इस तरह के विश कर लो। उसके अलावा दूसरा कोई विश हम हम लोग तो रिकमेंड नहीं करते हैं यहाँ पे कि किसी गर्ल से उम्मीद नहीं की जाती है कि वो साड़ी वगैरह पहने और साड़ी पहन करके वहाँ पे जा करके गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून, चूंकि गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून में यही हमने शुरू में ही बताया कि सबसे बड़ा रिस्क क्या होता है कि शाम को भी गुड मॉर्निंग बोला जाएगा और एक बार बुला गया, अब तो जाके वहां ये नहीं बोलेंगे नहीं सर नहीं sir sorry sir sorry sir good evening sir, तब तो शुरू में ही सब गड़बड़ हो गया। तो ये रिस्क रहता है, यहां पर भी रिस्क रहता है। जैसे ही लोग आते हैं गेट के अंदर आते हैं तो कई बार गुड आफ्टरनून के बदले गुड मॉर्निंग हो जाएगा, गुड इवनिंग में गुड इवनिंग की जगह गुड मॉर्निंग हो जाएगा। तो ये इसके साथ, इस विश के साथ एक रिस्क है। तो नमस्कार बिहार में नहीं चलता है, सीनियर के लिए नमस्कार नहीं चलता है, सीनियर के लिए प्रणाम ही चलता है। तो दो ही है, प्रणाम जैसे किया जाता है सर प्रणाम सर, बोर्ड को देख, चेयरमैन को देखा और सबके तरफ नजर घुमा दिया। अब ये नहीं कि प्रणाम सर प्रणाम सर प्रणाम सर प्रणाम सर, कई बार ऐसे भी लोग करते हैं, तो ये नहीं होता है। प्रणाम जैसे अपने किया प्रणाम सर प्रणाम सर, सब कोई मैडम है तो उनको अलग से, ठीक है प्रणाम मैम, और उसके बाद बाकी लोगों की तरफ नजर घुमा दिया प्रणाम सर, सबके तरफ नजर घुमा दिया, बस उसका मतलब हो गया कि सबको हमने विश कर दिया। सबको अलग अलग विश करने की जरूरत, good morning sir good morning sir good morning sir good morning sir, चार लोग बैठे रहेंगे, पांच लोग बैठे रहेंगे तो पांच बार नहीं बोला जाता है। तो एक बिहार में का एक बेसिक सा है, तो कहा जाता है कि साठ नंबर तो मिलता है बिहार में, अगर आप अच्छे से आपने वेल ड्रेस, आप अच्छे से कपड़ा पहने हुए और आपका सब बाल वगैरह सब ठीक ठीक है। कहीं कई लोगों को आजकल पान पराग वगैरह खाने की आदत होती है, तो हमने पहले ही बोल रखा है कि भाई पान पराग वगैरह खाना हो तो जा करके दांत वगैरह कम से कम साफ करा लेना, ऐसे इस तरह के दांत के साथ, क्योंकि इससे इससे इंपॉर्टेंट इंटरव्यू नहीं होता है। दो ही इंटरव्यू जीवन में सबसे इंपॉर्टेंट होता है, एक bpsc का और दूसरा शादी का। यस सर, ये बहुत समझ में आया, अभी तक नहीं समझ में आ रहा था। दोनों में कौन सा ज्यादा जरूरी है? हाँ? शादी वाला। हाँ। तो bpsc में सिलेक्शन हो जाएगा तो बहुत शादी का इंटरव्यू मिलेगा, ठीक है, और नहीं सिलेक्शन हुआ तो फिर शादी का इंटरव्यू नहीं होगा। तो दोनों में पूछा जाए कि दोनों में कौन सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, शादी का इंटरव्यू कि bpsc का इंटरव्यू। आप चाहे जो बोलना हो बोलिए, लॉजिक आपको बोलना पड़ेगा कि आपको कोई भी बोल रहे हैं तो उसके पीछे क्या लॉजिक है, माने किस कारण से आपने कहा कि शादी का इंटरव्यू ज्यादा। आप बोलेंगे कि शादी का इंटरव्यू वहां से जरूरी है क्योंकि उससे तो पूरा जीवन निर्धारित होता है, जीवन संगनी के, जीवन संगनी के ऊपर जीवन निर्धारित होता है के साथ, तो वो उसमें ज्यादा सावधानी की जरूरत होती है। यहाँ पर तो ये दोबारा मिल जाएगा, इस बार सत्तर में नहीं होगा तो सर उनहत्तर में नहीं होगा तो सत्तर में बहुत वैकेंसी आ रहा है।
बोलेंगे तो बोल देंगे कि सर ये तो बहुत बार मिल सकता है, इसमें गलती हुआ तो दोबारा चांस है, उसमें गलती हुआ तो दोबारा चांस नहीं है। आप च-, अब एक वाले को शादी का इंटरव्यू इंपॉर्टेंट है, इसको प्रमाणित आपने इस तरीके से किया। यहीं पे अगर मान लो आप बोल देते हो दूसरे तरीके से कि bpsc का इंटरव्यू ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसमें फिर उसका लॉजिक ये होता है कि महाशय इसमें अगर सिलेक्शन हो जाता है, ये इंटरव्यू अच्छा जाता है और सिलेक्शन हो जाता है, तो आजकल बिहार में बड़े मैरिज मार्केट में रेट भी हाई हो जाता है और खरीदने वालों की संख्या भी बहुत बढ़ जाती है। तो आपने इस चीज को, ये दोनों बातें नहीं बोलेंगे, ये दोनों नहीं बोलेंगे, ये, ये, ये इनफॉर्मल, चूंकि 15 मिनट आपका, अ, माने आपके दोस्त वो नहीं है, 15 मिनट में आप उनको अपना दोस्त मत मानिए, वो फॉर्मल, फॉर्मल डिस्कशन है। उसमें बताइए कि शादी का तमाशे, उसमें अच्छे संगनी मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं अगर ये रिजल्ट हो जाता है तो, फॉर्मल तरीके से ही। तो ये एक होता है इंटरव्यू, दोनों में से क्या लॉजिक दे रहे हैं आप, ये लॉजिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक तो अपीयरेंस ठीक रहा, नमस्कार आपने किया, एक लड़की कलाई खूब कर, माने जैसे नहीं होता है, उसको बोलते हैं बिंदास तरीके से आकर के सर बैठ जाऊं, तो हमने कहा कि नहीं, हमने कहा कि नहीं, आप नहीं तो चुप रहिए, आप खड़ा रहिए वहीं पे। अदरवाइज ये होता है, ये पूछने की जरूरत नहीं है कि बैठ जाऊं, आप आकर के वहां पे विश करके आके खड़े हो जाइए, बोर्ड आपको खुद ही बोलेगा कि आप बैठ जाइए, आप क्यों इतनी जल्दबाजी में क्यों हैं बैठ जाने के, नहीं तो फिर उसके बाद भाई बैठ जाइए, बैठ जाइए। तो उसके बाद तो ये सब बेसिक एटिकेट हुआ, बेसिक शिष्टाचार हुआ। बातचीत हो रही है, क्वेश्चन नहीं आता है सॉरी, गेस नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल गेस नहीं कर रहे हैं, 5 क्वेश्चन नहीं आया सब में सॉरी। तो इस तरीके से अगर इंटरव्यू को पास कर लेंगे तो 60 नंबर आएगा। कोई आपने अशिष्टता नहीं किया, क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाए आप, 60 नंबर आएगा। अब इसके ऊपर क्वेश्चन देते जाइए, अगर मान लो 20 क्वेश्चन पूछा गया, 10 का जवाब दे दिए तो 80 नंबर आएगा, या 15 का जवाब दे दिए तो 80 नंबर आएगा। जैसे कोई आता है, मान लो हमसे बोला कि सर 81 नंबर आया है, 82 नंबर आया, 84 नंबर आया है, 84 मार्क्स आया, 78 आया, तो सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है कि कुछ क्वेश्चन का जवाब गलत हो गया था क्या, या कुछ क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाए थे। क्योंकि जो 78-80 नंबर तक जाता है, इसका मतलब है कि उसका जो बेसिक पार्ट है वो बेसिक पार्ट ठीक है, अपीयरेंस उसका ठीक है, एटिकेट उसका ठीक है। अब जो इसके ऊपर वाला 10-12 नंबर था वो उसको नहीं मिला है, उसके पीछे रीजन ये है कि वो 2-3 क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाया है, तो अपने डिपार्टमेंट का क्वेश्चन जवाब नहीं दे पाया या कोई और, तो छूटते ही फिर वो बोल देते हैं कि हाँ सर ये चार, तीन चार क्वेश्चन का सर ऐसे ऐसे जवाब हो गया था। तो जैसे ही 3-4 क्वेश्चन इस लेवल पे आके 3-4 क्वेश्चन अगर मिस करते हैं तो फिर 90 नहीं होता है। 90 होने के लिए जरूरी है कि आप सारे क्वेश्चन का जवाब दें और अच्छा से अच्छा जवाब दें बोर्ड के साथ। बोर्ड के, बोर्ड के साथ आर्गुमेंट नहीं करें। बोर्ड आर्गुमेंट करेंगे तो फिर काट के वो ले आते हैं। तो इंटरव्यू में ज़्यादा अकड़ की जरूरत भाई, 4 लोगों के पैर तले आपका गर्दन फंसा हुआ है तो होशियारी किस में है?
हैं कि झगड़ा करके आ जाएं? झगड़ा करके आने से फिर दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा, अगर समझ समझदारी से निकल आएंगे तो। तो ये जैसे इसमें तो अभी bpsc का उनहत्तर का चल रहा है, उनहत्तर अच्छा एग्जाम नहीं है, ज़्यादा अच्छा एग्जाम नहीं है। पंद्रह डीएसपी के पोस्ट हैं, एक दो तीन होमगार्ड कमांडेंट के पोस्ट हैं और एजुकेशन सर्विस है उसमें चार सौ पचपन सीट है। वैसे ऐसे सीट का बिहार जैसे स्टेट के लिए चार सौ पचपन सीट कम नहीं होता है, बहुत होता है। पूरे उत्तर प्रदेश इतना बड़ा है, साढ़े तीन सौ, तीन सौ सीट आता है, ठीक है। बिहार में चार सौ पचपन सीट है, चार सौ पचपन सीट कम नहीं होता, बहुत अच्छा सीट है। सीट की संख्या लेकिन वही बात है कि अच्छे सीट नहीं है, अच्छे सीट में एसडीएम का कोई नहीं है, ये सब सीट उसमें नहीं है। कमर्शियल टैक्स अफसर का सीट है, पोस्ट है। बीपीएससी सिक्सटी नाइन की बात कर रहा हूँ, तो सिक्सटी नाइन्थ वाले लोग हमें लग रहा है कि फिर एग्जाम देंगे, सत्तर में जरूर उनको एग्जाम देना पड़ेगा, क्योंकि बीएएस का जो सत्तर की भर्ती है अभी तक जो bpsc ने भी अपना प्रेस ब्रीफिंग जारी कर दिया, अभी तक तो स्पेकुलेशन ही हो रहा था कि bpsc सत्तर में कितनी वैकेंसी है। इसको लेकर के सारे न्यूज़पेपर वाले, चाहे हम लोग भी गेस ही कर रहे थे, हम लोग बहुत साहस करते थे तो हजार प्लस बोलते थे कि हजार प्लस सीट आएगा, उसमें बोलने में भी आता था, बोलने में थोड़ी से, लेकिन अभी तो bpsc ने खुद ही जारी कर दिया उन्नीस सौ कुछ का, उन्नीस सौ चौंसठ सीट का तो bpsc ने खुद ही जारी कर दिया है, और उसके बाद और सारे वैकेंसीज आ रहे हैं, ठीक है। तो ये है कि हमें लग रहा है कि bpsc सत्तर, तो जो इकहत्तर वाले लोग हैं उनके लिए थोड़ा ये, ये अच्छा, अच्छी, ये अच्छी खबर नहीं है। इसी को क्या करना चाहिए था, तो दो भाग में बांट लेना चाहिए था, आधा सत्तर में दे देते, आधा इकहत्तर में दे देते तो अच्छा हो जाता। लेकिन आज के डेट में जैसे झारखंड में हुआ तो झारखंड में उन्होंने इंटरनेट बंद कर दिया, तो अभी बिहार गवर्नमेंट को भी ये काम, जब जिस दिन bpsc पीटी दो घंटा हो, दो घंटे का, तो उस दिन कम से कम तीन चार घंटे के, चार घंटे के लिए या तीन घंटे के लिए पूरे बिहार में इंटरनेट को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि दस लाख लोगों को आप मूव करेंगे, ये इस एग्जाम को करीब दस लाख लोग देंगे, बड़े अदर स्टेट के भी लोग देने जा रहे हैं, क्योंकि जनरल कैटेगरी के लिए साढ़े सात सौ, आठ सौ सीट अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आज के जमाने में जनरल कैटेगरी के लिए साढ़े सात सौ, अनरिजर्व साढ़े सात सौ, आठ सौ सीट, सोचो कितनी बड़ी बात है ये। तो इसमें अदर स्टेट के लोग भी इस एग्जाम को देने जा रहे हैं, और हमें लग रहा है कि कम से कम, कम से कम जो फॉर्म आएगा वो दस लाख के आसपास फॉर्म आएगा, बहुत फॉर्म आएगा इसमें। तो अदर स्टेट को जनरल कैटेगरी अनरिजर्व में ज्यादा कंपटीशन है, अदर स्टेट के भारी संख्या में लोग देंगे bpsc सत्तर, लेकिन हमें लग रहा है कि जो रिजर्व कैटेगरी है उसके लिए कोई ज्यादा रिस्क नहीं है। रिजर्व कैटेगरी तो भाई बिहार के जो डोमिसाइल वाले लोग हैं उन्हीं के लिए रिजर्वेशन है, तो वहां पे कट ऑफ बहुत अच्छा, मैंने पीटी का भी कट ऑफ बहुत अच्छा सत्तर में जाएगा, तो इसलिए इकहत्तर वालों को भी एक बार हाथ मार लेना चाहिए इसमें भी। कोई, कोई, कोई ऐसा तो है नहीं कि भाई फेल करेंगे तो इकहत्तर नहीं दे पाएंगे, ऐसा कोई तो है नहीं। और सबसे अच्छी बात है कि हमने अभी बैठ के एक वो बनवाया था, एक, ये वाला देखो, एक हमने कटअप बनवाया था, ये bpsc सत्य उसके लिए आपको ये दिखाने के लिए पहले तो दो पार्ट में हमने लिया था कि भाई तीन पार्ट में डिस्कशन करते हैं, तो ये कट ऑफ का हमने लिस्ट बनवाया पिछले सालों में जो bpsc का कट ऑफ है, कम से कम सिक्सटी थर्ड तक ही जा पाया, सिक्सटी थर्ड तक बनवाया हुआ है। ईडब्ल्यूएस आने के बाद और अनरिजर्व का प्लस ये बीसी का, ईबीसी का, एससी का, एसटी का ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बिहार में। तो ये ऊपर वाले जो चार कैटेगरी हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच कैटेगरी है। तो इसमें एक अगर मान लो उनहत्तर की बात करें, अड़सठ और उनहत्तर की बात करें, तो देखो डेढ़ सौ में कहाँ तक कट ऑफ जा रहा है। डेढ़ सौ में लड़कियों के लिए कट ऑफ है 86, 80, 74 और 61। डेढ़ सौ में माने गर्ल्स का अलग अलग कैटेगरी में जो हाईएस्ट कैटेगरी, हाईएस्ट जो कट ऑफ जा रहा है वो गर्ल्स का जनरल कैटेगरी में जा रहा है 86, ये 84 और 84 हाईएस्ट जा रहा है कितने में, डेढ़ सौ क्वेश्चन में, ठीक है। और अदरवाइज जाएंगे तो देखो करीब कितना हो रहा है, 77 हो रहा है, 80 हो रहा है, 74 हो रहा है, 61 हो रहा है अनुसूचित जाति में। तो आज और आज के डेट में ये कैटेगरी बस कहने के लिए कैटेगरी है, अदरवाइज इस कैटेगरी का सब, सब कैटेगरी आजकल एक ही बराबर है। हर कैटेगरी के पास हर सुविधा है। आज के डेट में ऐसा कोई सोशल डिस्क्रिमिनेशन है नहीं। हर कैटेगरी के लोगों को कोचिंग तक पहुंच है, एक्सेस है, क्या है कि नहीं है? हर कैटेगरी के लोगों के लिए की कोचिंग तक एक्सेस है, हर कैटेगरी के लोगों को मार्क्स तक जो सोर्सेज हैं वहां तक एक्सेस है, हर कैटेगरी के लोगों का कॉन्फिडेंस है आज के डेट में। कोई भी कैटेगरी के बेस पर तो आप नहीं कह सकते कि इनका कॉन्फिडेंस नीचे है। बस यही बात है, मन का जीता जीत है और मन का हारा, इतने का बस डिफरेंस है। आप ये नहीं बोल सकते कि जनरल कैटेगरी के पास बहुत ज्यादा सुविधाएं हैं, उसका मनोबल बहुत हाई है, और अनुसूचित जाति के पास सुविधाएं कम है और उसका मनोबल नीचा है। ये बात आज नहीं कहा जा सकता। आज दोनों कैटेगरी के लोग एक ही लेवल पर हैं, लेकिन यहां पर जब देखते हैं तो कितना अंतर हो जाता है। तो ये जो अंतर है वो अनुसूचित जाति के लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है, एक अवसर है, या कोई ये न्याय है? ये कोई न्याय वाय नहीं है। क्या है ये? ये अवसर है। आप उस कोई उस कैटेगरी में है और उसको वो अभी भी न्याय के माइंडसेट से जी रहा है, तो अपने साथ अच्छा नहीं कर रहा है। ये अनुसूचित जाति में होना ये अपने आप में एक कहा जाए, हमने कहा कि एक अवसर है, तो आपको अपने एफर्ट को बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि आपके सिलेक्शन के चांसेज ज्यादा हैं और जल्दी है। ठीक है, पीटी में भी और मेंस में भी। इंटरव्यू का हमने देखा था, बताया था, पहले भी बता रखा है क्लास में कि इंटरव्यू में अनुसूचित जाति के साथ एक सबसे बड़ा फायदा होता है कि अगर 2000 इंटरव्यू का रिजल्ट आता है मेंस का, तो अनुसूचित जाति के लोग 1700 रैंक तक भी उनका सिलेक्शन हो जाता है।
ठीक है, जनरल कैटेगरी 600-700 में रिजल्ट खत्म हो जाएगा। जितना टोटल मार्क, टोटल सीट है उससे कम पे ही हो सकता है कि उनका रैंक आने के बावजूद उनको जॉब ना मिले। तो आज के डेट में ये सब चीज जो, जो ये जो कैटेगरी यहां दिखाई दे रहा है, ये कैटेगरी बस बाई चांस है कि आपको इस बात का मौका मिला हुआ है, आप इस मौके का लाभ उठा लीजिए। इसमें ज्यादा कॉम्प्लेसेंट होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अब समझ एक, एक ही बस भाई, एक फायदा तो आप जैसे पुरुष महिला नहीं हो सकते हैं ना, नहीं तो महिला हो जाते तो आपका भी कहां हो जाता, इक्यानवे से चौरासी हो जाता, ये नहीं हो सकता है, नहीं, नहीं तो अदरवाइज तो बाकी ये चाहे अनरिजर्व का मेल, ईडब्ल्यूएस का मेल, बीसी का मेल, ईबीसी का मेल, एससी का मेल, सब एक ही है। ये सब इस बात पे डिपेंड करता है कि आप कितना एफर्ट लगा रहे हैं। ठीक है, तो ये बात को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि ये जो कैटेगरी है, ये कैटेगरी कोई कैटेगरी आपके अवसर को बढ़ा रहा है, तो इस अवसर को, ये अपॉर्चुनिटी आपके सामने है, तो इसको क्या करने की जरूरत है, इसके लिए अपने एफर्ट को कम करने की जरूरत है कि बढ़ा देने की जरूरत है, बढ़ा देने की जरूरत है। ठीक है, तो एक ये कट ऑफ देखो, इक्यानवे इक्यानवे, ये दो बार हमें लग रहा है कि शायद पेपर ऊपर का कुछ झमेला हुआ था। ठीक है, निगेटिव प्लस पेपर का भी झमेला इसमें हुआ था इन दोनों में, और वो एग्जाम दोबारा नहीं हो पाया था। ठीक है, तो इस कारण से तो ये दो को एक्सेप्शन अगर छोड़ देते हो 67 66 को, तो बाकी देखो 96 97 97 91 91। उस तरह से ईबीसी में जा रहे तो देखो 86 87 ईबीसी, ये ईडब्ल्यूएस को छोड़ दो, बीसी में 88 87, ये दो को छोड़ दो, 94 93 93, माने किसी भी इन जनरल किसी भी बार कट ऑफ 100 से ऊपर नहीं जा रहा है। और 100 से ऊपर नहीं जाने का मतलब क्या होता है कि 150 के दो पार्ट होते हैं, 150 में जाएंगे तो भाई एक 50 क्वेश्चन छोड़ने के बाद भी पीटी हो रहा है। और इसका एक मीनिंग और भी होता है कि सब कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। 150 क्वेश्चन में से 100 क्वेश्चन भी अगर कर लेते हैं और वो अगर सही हो जाता है, और उधर से 50 क्वेश्चन में से थोड़ा बहुत निगेटिव कर लें, 10-12 क्वेश्चन उधर से रिस्क ले लें और माइनस प्लस बराबर कर दे अगर वो, तब भी आपका सिलेक्शन हो रहा है, आप तब भी आप पीटी क्वालिफाई कर रहे हैं। तो दो बातें हो रही हैं, 50 एक ने कहा जाता है ना, कई बार आप कमरे पर जब बैठते हैं तो कई बार थोड़े डीमोटिवेटेड होते हैं, डिप्रेसिंग माइंडसेट कई बार हो जाता है। तो डीमोटिवेटेड होते हैं, डिप्रेसिंग माइंडसेट होते हैं, तो फिर से दोबारा री एनर्जाइज्ड होने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, आखिर क्या करना पड़ेगा? तो एक बार कट ऑफ को देख लो, याद कर लो कट ऑफ को। जब कट ऑफ याद कर लेते, यही अगर 148 होता तब दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन होता है वो 99.99% पर होता है।
क्या रिस्क, क्या इसका मतलब हुआ कि गलती करने का कोई स्कोप, गलती करने का कोई स्कोप नहीं है सीयूईटी में। क्योंकि सीयूईटी में गलती करेंगे तो फिर आपका स्टीफेंस में या हिंदू कॉलेज में या मिरांडा में किसी में एडमिशन आपका नहीं होगा। इतना कट ऑफ, ये इक्यानवे कट ऑफ जाने का मतलब क्या हुआ कि गलती का स्कोप तो यहां भी नहीं है, छोड़ने का स्कोप यहां पर, अर्थात 50 क्वेश्चन छोड़ देते हैं तब भी आपका पीटी नहीं रुक रहा है। ये एक कंक्लूजन है इसका। और दूसरा कंक्लूजन इसका ये है कि आप जो, जो जा करके चूहे के जैसा खोजते रहते हैं, इनविजिबल को टटोलते रहते हैं, बहुत सारे फैक्ट को जो खोजते रहते हैं, द एक किताब, दो किताब, पांच किताब, दस किताब, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। एक कोई सही ढंग का study material हो और उसको दस बार अगर पढ़ जाएं, ठीक है, दस बार पढ़ जाते हैं तो तीस क्वेश्चन में अगर सही ढंग का हिस्ट्री का नोट्स होगा तो बीस क्वेश्चन तो आ ही जाएगा उसमें से, नहीं आ जाएगा। और एक आध क्वेश्चन में तो इंटेलेक्चुअल भी तो लगता है। और अगर पूरे पूरे जो study material आपके पास है उसका दो तिहाई पे आपका कमांड है, तो ज्ञान की सबसे बड़ी उपयोगिता, ज्ञान की सबसे बड़ी विशेषता यह होती है कि जब उस ज्ञान पर आपका कमांड होता है ना, तो आप उस टॉपिक से खुद ही जुड़ जाते हैं और खुद भी आप वो बातें करने लगते हैं, वो बातें बोलने लगते हैं, लिखने लगते हैं जो कि बाद में कोई लिख पढ़ के आपको बताएगा। जब किसी टॉपिक पर आपके, आपकी समझ हो जाती है, उस टॉपिक का कंटेंट आपको याद हो जाता है, वो टॉपिक पर समझ हो जाता है, तो फिर उस टॉपिक से आप जुड़ जाते हैं। और आप वो चीजें जो कहीं किताब में पढ़ने जाएंगे और देखेंगे कि वहां पर जो लिखा हुआ है वो आप पहले से जान रहे हैं, वो वही चीज आप भी सोच रहे हैं। और ये जो विशेषता होती है वो ऐसे कुछ दस बारह पंद्रह क्वेश्चन को सही करा देता है जो सीधा सीधा आपको नहीं आता था। तो इसका मीनिंग है कि फिर दस चीज को एक एक बार पढ़ने के बदले एक चीज को दस बार पढ़ा जाए तो डेढ़ सौ में से सौ क्वेश्चन सीधा सीधा वहां वहां दिख जाएगा। अब ये जरूर रिस्की है कि वो एक हमारा क्या है, वो एक का चयन किसने कैसे किया है, ये वाला थोड़ा रिस्की है। अब यहां पे अगर चीजें हमारी समअप नहीं हुई हैं, चाहे पीटी में चाहे मेंस में, तो फिर एरर के चांसेस बढ़ जाते हैं। और दूसरी बात है कि वो एक रिस्क वो है कि भाई हम, हम हमारे पास वो एक जिसको दस बार मुझे पढ़ना है वो मेरे पास है कि नहीं। और दूसरी उससे भी ज्यादा बड़ी चुनौती है कि मुझे पढ़ने में मन लग रहा है कि नहीं। भाई पढ़ने में मन ही नहीं लग रहा है तो वो डेढ़ सौ क्वेश्चन का हल भी ला के रख देंगे तब भी।
नहीं, नहीं कहा जाता है मती मारी जाए तो यही होता है ना। पता है कि भाई हमारा <clears throat> ये, ये, ये हमारा जो हम ये जो आठ कॉपी है ये हमारे जीवन की दिशा देने वाला है, हमारे घर की, हमारी व्यक्तिगत रूप से सारी समस्याएं दूर कर देगा, मेरे अगले जनरेशन का भाग्य बदल देगा, मेरे प्राथमिक संबंधों का, मेरे द्वितीयक संबंधों का भाग्य बदल देगा। ये सब आपको पता है, उसके बाद भी कमरे पर नहीं पढ़ते हैं। सोचो कितने गैर जिम्मेवार हैं। खुद ही अपने को डांटना चाहिए कि जिस आदमी के हाथ में पूरे घर की समस्या के समाधान की चाबी है, जिस आदमी के पास, और उस आदमी के पास कोई समस्या भी नहीं है, उस आदमी के पास कोई समस्या नहीं, वो दिल्ली से दिल्ली में आके पढ़ रहा है, दिल्ली में आके रह रहा है, पटना में आके रह रहा है, कोचिंग कर रहा है, Study Material उसके पास है, गाइड उसके साथ, दसों लोग उसके साथ उसको उसके मिशन में सपोर्ट कर रहे हैं, और उसके बाद भी वो पढ़ नहीं रहा है। तो अब क्या होना चाहिए? मम्मी को साथ में बुला लेना चाहिए। नहीं, कोटा उटा में होता है ना, कोटा में जब जाते हैं सब इंजीनियरिंग करने के लिए तो सब मम्मी लोग वहां, तो शायद कोई पार्क है जहां पे बच्चे जब वो क्लास करने चले जाते हैं तो सब मम्मी लोग वहां इकट्ठा हो जाती हैं। कोटा में ऐसा है, तो सब मम्मी लोगों को बुला करके तब फिर, तो दो बातें हैं भाई, Study Material सही ढंग का सिलेक्शन हो जाए, Study Material बन जाए सही ढंग का, और पढ़ने में मन लगे। अब मन लगने की दो बातें होती हैं, एक होता है बाई चॉइस और दूसरा होता है बाई कंपल्सन। इस लेवल पर चॉइस मैटर करता है या कंपल्सन मैटर करता है? चॉइस की कंपल्सन, है? चॉइस की कंपल्सन है? माने प्राइमरी कौन है, कंपल्सन की चॉइस? प्राइमरी कंपल्सन है, मजबूर, अनिवार्यता। यहां पर क्या अच्छा लगना और क्या खराब लगना, जैसा होता है ना साइंस, बायोलॉजी मुझे अच्छा नहीं लगता है, ये वाला जमाना, ये उम्र इस बात के लिए नहीं है। अच्छा नहीं लगता उसके बाद भी उसमें से बारह क्वेश्चन आएगा, और उस बारह क्वेश्चन के लिए अच्छा लगे चाहे ना लगे, पढ़ना तो उसको पड़ेगा ही। यहां अच्छा लगना खराब लगना अब ये मैटर नहीं है। It's not a line of by line of choice, ये चॉइस का लाइन नहीं है। और अच्छा लगना खराब लगना तो यहां क्राइटेरिया है ही नहीं। ठीक है, जीवन में कभी मैथ रीजनिंग नहीं किए थे, लेकिन यहां पे दस क्वेश्चन आता है और उस दस क्वेश्चन के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा, जिससे कि चार पांच क्वेश्चन, दस में से दसों ना हो लेकिन कम से कम चार पांच क्वेश्चन तो हो ही जाए।
उसी तरह से दूसरा, उसी तरह से तीसरा। हर आदमी का कुछ कुछ एरिया हो सकता है जिसको कि हाथ में आते ही उसको नींद आती हो, लेकिन इस लेवल पे उसका कोई जगह नहीं है। बाय रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि आपके पास कोई दूसरा उपाय नहीं है। ये डेढ़ सौ क्वेश्चन में से वो नब्बे इक्यानवे क्वेश्चन जो दिखाई दे रहा है, जो होने वाला, उस इक्यानवे क्वेश्चन में उस सेक्शन की भी भागीदारी है जो सेक्शन आपको अच्छा नहीं लगता है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे चॉइस का या इंटरेस्ट का कोई रोल नहीं है। यहाँ पे पढ़ना आपकी मजबूरी है और जिम्मेवारी है। क्यों जिम्मेवारी है? क्योंकि आपके अगले जनरेशन को ठीक करना है। आप अपना जनरेशन तो जो कर लीजिए कर लीजिए, लेकिन आप भी इस बात को जानते हैं कि अगर आपका सिलेक्शन हो जाए तो उसका सबसे ज्यादा मजा किसको आएगा? हा? मैडम को और नेक्स्ट जनरेशन को। और मैडम है तो मैडम है तो हस्बैंड को और नेक्स्ट जनरेशन को। ये सबसे बड़ी बात है। तो इसलिए इस बात को ध्यान में रख करके ये जो कट ऑफ है ग्रुप में हम शेयर करा देंगे, इसको देख लीजिएगा। ये एक मोटिवेटिंग फैक्टर है ये कि डेढ़ सौ में डेढ़ सौ में एक सौ चालीस आपको नहीं चाहिए, डेढ़ सौ में एक सौ तीस आपको नहीं चाहिए। एक सौ तीस होता तो रिस्क बढ़ जाता। नहीं, सीयूईटी में निन्यानवे दशमलव नौ नौ परसेंट, अर्थात गलत करने के लिए कोई स्कोप, गलत करने और छोड़ने के लिए कोई जगह ही नहीं है। यहाँ पे गलत, यहाँ पे छोड़ने के लिए बहुत जगह है। हर तीन में से एक क्वेश्चन छोड़ दो, एक दो तीन एक छोड़ दिया, फिर एक दो तीन एक छोड़ दिया, नहीं आता है कोई बात नहीं, तब भी पास करने जा रहे हैं। दस क्वेश्चन किया, आगे का पांच क्वेश्चन छूट गया, कोई बात नहीं, तब भी पास करने जा रहे हैं। दस पेज है, माने मान लो दस पेज है, हर पेज पे पांच पांच क्वेश्चन छूट गया, तब भी पास करने जा रहे हैं। ठीक है, तो इसमें यह बात ध्यान रखिएगा, पीटी की बात है ये, और उसके तो मेंस तो अपनी जगह पे तो है ही। अब देखो, तो ये जो करने जा रहे हैं, ये माने जिस पेपर में से ये डेढ़ सौ नंबर, ये सौ नंबर लाना था, इक्यानवे नंबर लाना था, ये बहुत डिफिकल्ट था। अब यहीं पे अब एक यूपीएससी का पेपर भी खोल लूं क्या? यूपीएससी का, यूपीएससी का जीएस का पेपर खोल लेंगे तो यहीं पे आधे लोग लेट जाएंगे पेपर को देख के। उस लेवल का पेपर आता है वो यूपीएससी का पेपर। अरे एक क्वेश्चन होगा तो एक दो तीन, कोई स्कीम है मुद्रा योजना, तो उसका जब ऑप्शन जाएंगे तो एक दो तीन चार पांच, और उसमें से होगा ए बी सी डी बनेगा क्वेश्चन। और हो सकता है कि आप दो उसमें से जानते हो, तीन नहीं जानते हैं। और मोस्टली क्वेश्चन जो हेडिंग होगा वो इजी लगेगा, जब अंदर जाएंगे तो पता लगा कि पांच ऑप्शन है, पांच में से तीन को जानते हैं, दो नहीं जानते हैं, चार जानते हैं, एक नहीं जानते हैं। क्योंकि उतना कहां कोई योजना पड़ता है।
प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना, भाई ये तो मोटी किताब है सारे प्रोविजंस के साथ। हम तो दो लाइन पढ़े, कब उसकी घोषणा की गई थी और किसके लिए, कौन उसका लक्षित समूह है, कौन उसका टारगेटेड ग्रुप है, हम तो इतना ही पढ़े हुए हैं। और उसमें किसका क्या है प्रोविजन, तीन लाख और किस किस तरह के तीन चार फैक्ट हम जानते हैं। लेकिन यहाँ पे bpsc में क्या है, अब इस पेपर में अगर मान लो हम लोग जाते हैं तो इस पेपर को देख करके कहीं से आपको ये नहीं होगा। अब इस बार अच्छा, एक तो जैसे पिछले दिनों में ये आया bpsc के बारे में कि इसमें अब पेपर का नेचर चेंज हो गया। फर्स्ट जो है अब पेपर यूपीएससी की तरह आ रहा है। तो वैसे तीन तरह का एग्जाम होता है ऑब्जेक्टिव वाले में। एक होता है यूपीएससी, यूपीएससी का पेपर सौ का सौ क्वेश्चन होता है, पर अड़तालीस उनचास कटअप जाता है यूपीएससी में, अड़तालीस उनचासी क्वेश्चन का कटअप जाता है। तो सोचो कैसा पेपर आता होगा कि कटअप कितना जा रहा है, अड़तालीस। दूसरा आता है सीडीएस। निश्चित रूप से यूपीएससी का जो पेपर होता है सीडीएस का पेपर, उससे अगर यूपीएससी में एक क्वेश्चन दिया हुआ और उसमें एक दो तीन चार पांच होता है तो सीडीएस में एक दो तीन हो जाता है। यही होता है सीडीएस में। और ऐसा ही यूपीपीसीएस का भी होता है, एक दो तीन वाला। bpsc में सीधे स्टेटमेंट और एबीसीडी वाला होता है। तो तीन तरह का एग्जाम हुआ। अधिकारी वाला एग्जाम देखे तो कौन कौन सा, एक यूपीएससी का, यूपीपीसीएस का और bpsc का। तीनों में डिफरेंस क्या हुआ? bpsc सीधा एबीसीडी, यूपीपीसीएस एक दो तीन और तब एबीसीडी, और यूपीएससी एक दो तीन चार पांच और उसमें एबीसीडी। इतने का डिफरेंस होता है। तो ये पिछले दिनों में सिक्सटी नाइन्थ के पेपर के बाद ये कहा गया कि bpsc के क्वेश्चन का नेचर चेंज हो गया है और ये अब यूपीपीसीएस या सीडीएस या यूपी, कई लोगों ने तो कह दिया कि यूपीएससी के लेवल पर, ये बातें लोगों ने कही। जब ये पेपर एग्जाम हुआ, जब पेपर आया, तो समस्या ये होती है कि जो पास करने वाले होते, पास करने वाले जो बच्चे होते हैं, आप देखेंगे कि वो इस तरह के, माने कहा जाए ना कि जो वो बनता है, एक माहौल बनता है, परसेप्शन बनता है, वो उस परसेप्शन में भाग नहीं लेते हैं, उस परसेप्शन के भाग नहीं होते हैं, वो किनारे होते हैं। जो परसेप्शन वो लोग बनाते हैं जिनसे कि जाके पूछा जाए तो, तो हमने क्या किया कि इस परसेप्शन की जांच करने के लिए हमने पूरे पेपर में ऐसे प्रश्न जो एक दो तीन जो अभी देखो बता रहे थे, एक दो तीन, ऐसे प्रश्नों की टोटल संख्या हमने काउंट करी कि bpsc में ऐसे कितने क्वेश्चन आए हैं और कितने क्वेश्चन हैं जो, ठीक है, जो सीधे सीधे हैं। जैसे इसमें एबीसीडी वाला सीधे है।
ये है ना, जैसे ये देखो ग्यारह नंबर क्वेश्चन जैसे देखो, या नौ नंबर, ये जो देखो यहाँ पे, जैसे ये नौ नंबर ब्रह्मांड में पल्सर क्या होता है, या प्रयोगशाला में विकसित ये क्या होता है, इस तरीके से, या ग्यारह नंबर में देखो बुलेट प्रूफ जैकेट में क्या होता है, या ग्यारह नंबर, हमने ये काउंट किया टोटल पेपर में जा करके कि कितने क्वेश्चन पहले के जैसे हैं। ये वाले जो इस तरह का क्वेश्चन जब आता है तो उसको बोलते हैं पहले जैसा, और जब इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, ये एक दो तीन वाला क्वेश्चन जब आएगा तो उसको बोला जाता है यूपीएससी जैसा। क्लियर है? तो हमने टोटल काउंट करके देखा तो पहले भी कुछ क्वेश्चन आठ दस क्वेश्चन इस तरह का रहता था, इस बार उसकी संख्या भी थोड़ी सी बढ़ गई थी। क्लियर है? तो एक मिनट के लिए हम क्या करते हैं कि जितने भी इस तरह के क्वेश्चन हैं, ये जो मल्टीपल ऑप्शन वाले, जैसे ऐसे निम्नलिखित में से कौन सा जीभ के स्वाद नहीं है, ये ये जो सात इसमें दे दिया, कुछ थोड़ा ज्यादा ही भावुक हो गया, तो ये जो दे दिया इसमें मीठा होना, कड़वा होना, नमकीन होना, मसालेदार होना, उमामी होना, खट्टा होना, तीखा होना, ठीक है, इसमें कौन कौन सा नहीं है, ऐसा दे दिया। तो पहले भी ऐसे होते थे, कोबरा, पाइथन, इसके जावा, ये जो दे रखा है। तो हमने क्या किया कि ऐसे प्रश्नों की गिनती किया। आप भी अपने से गिनती करिएगा, हम इसको ग्रुप में डाल देंगे। तो इससे देखो ऐसा, और ऐसा क्यों हमने किया, हमने किया कि कहीं ऐसा ना हो कि आपके दिमाग में ये चीज बैठ जाए कि अब तो यूपीएससी का पीटी का नेचर बदल गया, अब तो ये मेरे से नहीं होगा। क्लियर है? ये आपके दिमाग में ना बैठे, इसके लिए हमने इस क्वेश्चन को गिनती किया, ऐसे क्वेश्चन की संख्या को। तो आप टोटल गिनती करके देखोगे तो ये मल्टीपल चॉइस के जो क्वेश्चन हैं, एक दो तीन चार, ऐसे अगर बढ़ते जाएं पांच, उसके बाद एक ये छह, फिर ये अच्छा नहीं नहीं तो ये तो इंग्लिश हिंदी दोनों काउंट हो गया, उधर था चार पांच छह और फिर ये सात, इसको भी ले लेते हैं, सात के बाद आठ, आठ, तो हमने देखा कि आठ, अब देखो बढ़ते जाओ तो इस तरह से देखेंगे ना, जब गिनती करेंगे तो पच्चीस से तीस क्वेश्चन ऐसा था जो इस तरह का था। तो एक मिनट के लिए हम मान लेते हैं कि ये बड़ा डिफिकल्ट है ये सारा, जबकि ऐसा है नहीं। तो क्या करते हैं, ये तीसों क्वेश्चन को हटा देते हैं, पूरे तीस का तीस हटा देते हैं। कितने क्वेश्चन बच गए और कट ऑफ कितना जा रहा है? तो आपका रिजल्ट इस तरह के प्रश्नों से तय होना है कि आपकी तैयारी से तय होना है।
क्लियर है? आपका ये प्रश्न की प्रकृति से आपका पीटी निकलना, रुकना, निकलना या रुकना तय नहीं हो रहा है। सब कुछ किससे तय हो रहा है? तैयारी से। और जब अच्छा तैयारी रहता है ना तो इस तरह के क्वेश्चन भी आराम से बन जाते हैं। क्योंकि पीसीएस में और यूपीएससी में ये होता है, मान लो इस तरह का क्वेश्चन भी होगा तो कुछ एक आध दो पॉइंट इसमें एकदम से डिफरेंट होगा, ऑड आउट टाइप का होगा, जो वहां का होगा ही नहीं। और मसालेदार होना है, जीभ का कोई टेस्ट का नहीं है, तीखा होना है, नमकीन होना है, मीठा होना है, ये सब जीभ का स्वाद है, लेकिन मसालेदार होना जीभ का स्वाद नहीं है। तो ऐसा कुछ होगा इस तरह का जो उस क्वेश्चन को आपसे करा देगा, ठीक है। तो हमने क्या किया भाई, इसे सीखा, तो हमने क्या किया, हमने भी सोचा कि भाई अब जैसी दुनिया हमारी बोली कितने लोगों तक पहुंच पाएंगे, बहुत ज्यादा समझाएंगे उसके बाद भी सब समझेंगे नहीं। तो हमने क्या किया कि हर टेस्ट में हम भी चालीस पचास इस तरह का क्वेश्चन डालने लगे। जाओ, जबकि आपको पता होना चाहिए कि आपके रिजल्ट पर इस तरह के प्रश्नों का आज भी बीपीएससी ओरिजिनल जो बीपीएससी है वही है आज भी, और एक कॉपी दस बार और उसके उस पर आधारित सारी बातें अगर याद है और क्वेश्चन प्रैक्टिस आप करते हैं और नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन अगर सही होता है। कल एक आए थे इंटरव्यू देने के लिए, तो विदिशा से पढ़ा हुआ था, विदिशा से, सोचो चार साल विदिशा में पढ़ा, एमआईटी से, मुजफ्फरपुर इंजीनियरिंग कॉलेज से किए हुए थे बीटेक। हमने पूछा कि मुजफ्फरपुर का नाम मुजफ्फरपुर किसके नाम पर पड़ा? हमने पूछा किसके नाम पे पड़ा, तो हमने कहा कि भाई आपको तो जानना चाहिए क्योंकि चार साल आप मुजफ्फरपुर में रहे हैं और जिस शहर का नाम आप हजार बार यूज किए होंगे तो उसका नाम मुजफ्फरपुर किसके नाम पर पड़ा ये तो आपको जानना चाहिए। इसका मतलब है कि भाई आप डीएसपी बनेंगे, भाई आपको अधिकारी क्यों बनाया जाता है? क्योंकि आपके चार आंख कान सब खुले हुए रहेंगे। भाई सामान्य नागरिक की तुलना में आपकी जो इंद्रियां हैं वो इंद्रियां ज्यादा खुली हुई, आंख कान नाक ये सब ज्यादा खुले हुए रहेंगे, एकदम से आप पहचान जाएंगे, ठीक है। और आप मुजफ्फरपुर में चार साल रहे और चार साल में कभी आपको जानने की इच्छा नहीं हुई कि मुजफ्फरपुर का नाम मुजफ्फरपुर क्यों पड़ा। पूछा गया अच्छा ठीक है, तिरहुत कमिश्नरी में आता है मुजफ्फरपुर, ये तिरहुत का मतलब क्या है? ठीक है, हमने पूछा उनसे। विदिशा में जैसे विदिशा आया तो हमने विदिशा में कोई हेलियोडोरस है, उसका एक अभिलेख है, इंस्क्रिप्शन है वहां पे, ठीक है। हमने पूछा किस रिलीजन से जुड़ा हुआ है? हम लोग हेलियोडोरस कौन है? तो बोला बौद्ध हैं। अच्छा बौद्ध है, तो उसमें किसका कोई किस रिलीजन से जुड़ा हुआ, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है कि किसी और रिलीजन से जुड़ा? आप समझ रहे हो? आप विदिशा में रहते हैं, विदिशा में आप रहते हैं, चार साल विदिशा में रह के आपने इंजीनियरिंग किया, तो ये उनको पता था कि विदिशा शिवराज सिंह चौहान जो कृषि मंत्री हैं उनका चुनाव क्षेत्र है, ये उनको पता था। लेकिन ये नहीं पता था हेलियोडोरस का वहां पे इंस्क्रिप्शन मिला हुआ है, गरुड़ स्तंभ मिला हुआ है, ये भी उसको पता था।
लेकिन वो आगे की बातें थोड़ा सा और बढ़ के, अब आप इतिहास का पीटी का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो ऐसे प्रश्न अगर आता है क्वेश्चन में और आप अपने ज्ञान का उपयोग करके सही करते हैं कॉन्फिडेंस के साथ, तो आपको पीटी पास करने से कोई नहीं रोक पाएगा। और अगर अनुमान से सही होता है, इसका मतलब आप पढ़े नहीं हैं, ठीक है। ये सब क्वेश्चन अनुमान से सही नहीं होना चाहिए, ये सब क्वेश्चन कैसे सही होना चाहिए? ज्ञान से सही होना चाहिए। और ज्ञान फिर वही क्या होगा, एक चीज को दस बार नहीं, ये दस चीज को एक एक बार नहीं, किसको? एक को दस बार। तो चाहे प्रिंटेड नोट्स हो, चाहे क्लास नोट्स हो, उसको लेकर के फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से कई बार क्या होता है कि उससे आपके प्रिपरेशन में, आपके Study Material में कोई कमी है, क्या चीज क्या लैक कर रहा है, या कई बार कॉमन सेंस, जैसे मान लो उसी तरह का क्वेश्चन कुछ कुछ आ रहा है जो नॉलेज बेस्ड है, कुछ क्वेश्चन कॉमन सेंस का है। तो मेंस में भी आजकल bpsc में जाएंगे तो कॉमन सेंस माने नॉलेज को बड़े पैमाने पे यूज करके परमाणु ऊर्जा का सामाजिक आर्थिक उपयोग बताएं, ठीक है, discuss the use of nuclear energy for socio economic development, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है आज के डेट में। तो आपको क्या होगा, न्यूक्लियर एनर्जी और उसका यूज, ठीक है, ये जानने पड़ेंगे। कई बार प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछ रहा है, विज्ञान प्रौद्योगिकी का मानव जीवन पे ज्यादा महत्वपूर्ण, ज्यादा निर्णायक प्रभाव रहा है बनिस्बत की अन्य किसी कारक के। In place of other factors, science and technology is largely affecting human life. Comment, यानी विज्ञान प्रौद्योगिकी ज्यादा लोगों के जीवन को प्रभावित कर रहे हैं अन्य कारकों की तुलना में। तो अब इस तरह का क्वेश्चन पूछ रहा है, ये क्वेश्चन कोई क्लास में नहीं लिखवा सकता, ये एक परसेप्शन है जो आप, जो सारा साइंस टेक्नोलॉजी आप पढ़े हैं उसके आधार पे आप इसका आंसर करेंगे। तो फिर वही बात है कि सारी चर्चा का ये पेपर को देखते जाओगे तो कई बार किसी का साइंस अच्छा नहीं है तो साइंस में आएगा तो दुखी हो जाएगा। धारा, धारा घनत्व, धारा का घनत्व होता है, घनत्व होता है तो घनत्व इसके लिए लिखा जाएगा। Who is the head of, हाँ? अच्छा, current density is scalar quantity, vector quantity, dimensionless, none of these. क्या होगा? हाँ? Input and output nerves meet at, ठीक है, which of the following slows down the reaction rate, ठीक है। तो देखो अब जनरल साइंस का क्वेश्चन है, जनरल साइंस सीधे सीधे आपको पढ़ना पड़ेगा, सीधे सीधे पढ़ोगे तो हो जाएगा। देख रहे हो, अब कहीं शुरू में पांच छह क्वेश्चन दे दिया है उस तरह का, दुनिया के पहले पादप परागण जिन्हें, इतना साइंस कैसे इसमें है?
धरोहर स्थल नहीं है, कुतुब मीनार, लाल किला, इंडिया गेट, उपयुक्त में से कोई नहीं। इंडिया गेट। निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा सबसे महंगी है? Euro, pound sterling, US dollar, उपयुक्त में से कोई नहीं। बिहार सरकार ने किस वर्ष कार्बन उत्सर्जन के बिहार को प्रदूषण मुक्त बनाने की योजना बनाई है? भारतीय संविधान में राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई? सुजनी आर्ट क्या है? कढ़ाई, कांच के, एक प्रकार कांच का बर्तन, कांच का बर्तन नहीं होता है, सुजनी आर्ट है, कला है। हाँ, सुजनी आर्ट शायद जीआई टैग है वो या कुछ है, चर्चा में है ये। किस बंदरगाह को मुगल काल के दौरान बाबुल मक्का, मक्का का द्वार कहा जाता था? कालीकट, सूरत, कैम्बे और भरूच। अब देखो, अब ऐसा कोई क्वेश्चन होता है तो उसमें क्या करते हैं, ऐसा जब क्वेश्चन आता है तो उसको ऑड आउट करते हैं, उसको बोलते हैं एक्सक्लूजन थ्योरी, उसमें से छांट देंगे, तो छांट देंगे तो कालीकट क्या हो जाता है, कालीकट एकदम नीचे हो जाएगा, तो वैसे भी नहीं हो पाएगा, ऊपर का ही कोई होगा। भड़ोच है, कैम्बे है और सूरत है, तीनों गुजरात में है, तो इसी में से कोई होगा। आप पढ़े होंगे तो करेंगे, नहीं पढ़े होंगे तो नहीं होगा, ठीक है। तो सीधा सीधा मैंने कहा जाता है कि कई बार ये एग्जाम के साथ सबसे, bpsc के एग्जाम के साथ सबसे अच्छी बात है कि यहां पर output is directly proportional to effort supplied. जितना इनपुट डालेंगे आउटपुट उसके प्रपोर्शन में आएगा। पढ़ेंगे तो पास करेंगे, नहीं पढ़ेंगे तो नहीं पास करेंगे। सीधा सीधा इसका संबंध है। यहाँ पे इंटेलेक्चुअल नॉलेज की आवश्यकता कम पड़ती है, लेकिन फिर भी है उस तरह का। लेकिन अब देखो तो ये जो, अ, पेपर है, ये सारी बातें बोलने के, मैथिली भाषा का विकास निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान शुरू हुआ? चेर, कर्नाट राजवंश, पिथिपति। कर्नाट राजवंश, कर्नाट राजवंश 80 नंबर ना, कितने नंबर, कौन सा था क्वेश्चन? bpsc ने क्या आंसर की जारी कर रखा है? 73। हाँ, कर्नाट ही है, कर्नाट है, कर्नाट ही है, ठीक है। 73 का सी, कर्नाट वंश, ठीक है। चलो तो दे, मैंने कहने का मतलब सब पेपर को और जाके आप अपने से देखिएगा, ठीक है। ये सारे में जाएं, पेपर के बाद इसके बाद जो अगला नेक्स्ट जो पार्ट है, हमने देखो अभी तक क्या-क्या देखा। ये जो आपने एक इसको देखा, अब जैसे बैठ जाऊं, दो पार्ट में हमने देखा, एक पार्ट हमने देखा कट ऑफ के बारे में, ठीक है, दूसरा हमने देखा पेपर के बारे में। क्वेश्चन और आप आराम से पेपर को देखिएगा, ठीक है। ये पेपर सिक्सटी नाइन्थ का पेपर है। ये पेपर के साथ एक और चले, एक और थोड़ी सी मामला था। अतुल प्रसाद जी थे, वो आईआईटीएन थे और थोड़ा bpsc को लेकर के थोड़े ज्यादा ही सीरियस थे। अब वो रिटायर कर गए हैं। वो व्यक्तिगत रूप से थोड़े ज्यादा सीरियस थे, मैं तो मिला था उनसे, तो बाकी बातें तो इस कारण से भी वो, वो इस जिद में थे कि bpsc के लेवल को मुझे ऊपर करना है। टॉपिक डिफरेंट नहीं होता है, जीएस का टॉपिक और एसए का टॉपिक, टॉपिक डिफरेंट नहीं होगा, लिखने का तरीका अलग-अलग होता है। नहीं समझे? लिखने का एक ही टॉपिक को जीएस में अलग तरीके से लिखा जाएगा और उसी को एसए में अलग तरीके से लिखा जाएगा। ये वो नहीं समझ पाए थे और इसीलिए एसए के पेपर को अलग करने के नाम पे 68 का एसए के पेपर उन्होंने खराब कर दिया था। हमने इसकी आलोचना भी करी थी, ठीक है। बाद में सिक्सटी नाइन्थ का एसए का पेपर उठा के देखेंगे तो एकदम ट्रैक पे आ गया था। और अभी भी एसए के पेपर में एक गड़बड़ी bpsc में अभी भी है, जो कि बिहार के अनरिजर्व कैटेगरी के लोगों के लिए बहुत ही खराब है। सारा bpsc में बिहार में जो चैलेंज है bpsc के साथ, वो अनरिजर्व कैटेगरी के साथ है, क्योंकि रिजर्व कैटेगरी में दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो तो जो कुछ भी होगा भाई, जो, जो लोग होंगे उन्हीं में से सिलेक्शन होना है। अनरिजर्व तो ओपन हो जाता है ना पूरा। भाई यूपी के सारे लोग, चाहे अदर स्टेट के लोग, हरियाणा का हर स्टेट के लोग एग्जाम दे रहे हैं bpsc में, तो वो अनरिजर्व में जाके फाइट करते हैं। वो वहां दिक्कत हो जाता है लड़कियों के लिए भी, वहां दिक्कत हो जाता है लड़कों के लिए भी। तो उसका फिर क्या तरीका है? आप अपने स्टेट के रिजर्व अनरिजर्व कैटेगरी के लोगों को अगर अदर स्टेट के कंपटीशन से बचाना चाहते हैं तो आपके पास एक पेपर है। जैसे यूपी में हुआ, यूपी में ऑप्शनल जब हटा तो उसके जगह पर उन्होंने यूपी स्पेशल का दो पेपर डाल दिया, और bpsc में ऑप्शनल हटा तो उसके जगह पे उन्होंने एसे डाल दिया। और एसे तो कई बार इलाहाबाद के बच्चों का बिहार के लोगों से ज्यादा अच्छा होता है, क्योंकि उनका हिंदी ज्यादा कम, ज्यादा अच्छा है हिंदी उनका। या अदर स्टेट से जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के भी जाएंगे तो कई बार वो खराब नहीं होंगे, वो अच्छे होंगे। तो इससे तो आपने क्या किया, इससे तो हमने उनको बोला था कि सर ये एसे वाला जो मामला है, ये पेपर को, चूंकि आप तो हिंदी कंपलसरी हिंदी में एसे चेक कर ही रहे हैं, जो बिहार में भी कंपलसरी हिंदी का एक पेपर होता है मेंस में, तो उसमें तो पांच आता है, उसमें से आपको एक लिखना होता है, तो वहां एसे टेस्ट हो रहा है। यहां पे आप क्या करिए, सिलेबस को थोड़ा नए सिरे से डिजाइन करिए और एसे के पेपर को बिहार एक्सक्लूसिव कर दीजिए पूरी तरह से। भले ही अब उसका फायदा यह होगा, कल एक लड़की दे रही थी, हरियाणा की लड़की थी, इंटरव्यू दे रही थी, उसको बिहार का वो सब कुछ बिहार के लोग जो इंटरव्यू दे रहे थे उससे ज्यादा उसको आता था।
हाँ बिहार बिहार स्पेशल वो ज्यादा। तो ऐसा इसमें कोई खराबी नहीं है कि कोई हरियाणवी अगर बिहारी बन जाए तो क्या खराब है। माने बिहारी हरियाणवी हरियाणवी रह के बिहार में नौकरी करे ये अच्छा नहीं है। क्या बिहारी बन के अगर नौकरी करे तो बुराई नहीं है, तो चलता है, देश है। तो उसको खूब आता था बिहार स्पेशल, बक्सर से लेकर के और सब जिलों का, सोन नदी का, कर्मनाशा नदी का, गंगा नदी में कौन कौन से नदियां मिलती हैं, सब कुछ उसको आता था। माने हर अंदर तक की बातें, बहुत सारी बातें उसको आती थी। तो ऐसा अगर तो ऐसे का पेपर में उन्होंने क्या किया कि एक एक जगह पे जाके जो सेक्शन सी है वो मुहावरा और कहावत पर आधारित किया है। तो मुहावरा कहावत कोई ऐसे थोड़ी होता है। मुहावरा कहावत केवल अब मैथिली में मुहावरा अगर दे देंगे और कहेंगे कि इससे बिहार के बच्चों को लाभ मिलेगा, भाई लिखना मैथिली में थोड़ी है, लिखना वो स्टेटमेंट मैथिली का है, लिखना तो उसको हिंदी और इंग्लिश में ही है ना। तो अगर उस स्टेटमेंट का भाव अगर मैं समझ गया तो फिर तो वही कहानी खत्म हो गई, वहीं बिहारी और अदर होने का तो अंतर ही खत्म हो गया। मूस मोटे है, लोढ़ा हुई है ना हाथी ना। अब इसका मीनिंग अगर मैं समझ गया तो ये कहां भोजपुरी रह गया फिर। पूछा हुआ है, ये बीपीएससी में पूछा हुआ है ऐसे। तो भाई ये स्टेटमेंट तक तो ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई इलाहाबाद का बच्चा इसका मीनिंग ना जानता हो, या मैथिली का कोई मीनिंग, मैथिली का कोई कहावत है और उसका मीनिंग वो ना जानता हो, और जैसे ही मीनिंग जाना वैसे ही कहानी खत्म। तो वो जो सी सेक्शन है वो सी सेक्शन में फिर से एक बार बोलना पड़ेगा कि भाई सी सेक्शन को ठीक किया जाए, कुछ ऐसे को कुछ पूरा ऐसे पेपर को ही ठीक किया जाए जिससे कि बिहार के बच्चों को लाभ मिले। ठीक है, तो एक ही आ जाता है। अब देखो जो बीपीएससी पीटी है तो उसमें उसके दो पार्ट हैं, एक है सत्तर और दूसरा है इकहत्तर। ठीक है, और सत्तर इकहत्तर दोनों में एक चीज जो कॉमन है वो कॉमन है बीपीएससी सत्तर और इकहत्तर। क्या कॉमन है दोनों में? दोनों में आठ सेक्शन है, दोनों में आठ सेक्शन है। ठीक है, और आठ सेक्शन में जाएंगे तो अब एक तीसरा, जैसे हमने कहा कि भाई एक बात कही थी कि यहां पे चॉइस नहीं होता है, यहां पे कंपल्सन है, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अभी भी एक विकल्प है जहां पर आप अपने लिए कुछ सेक्शन को चुन सकते हैं कि भाई यहां मेरा एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अगर मान लो आपको लगता है कि पॉलिटी मेरा अच्छा है तो पॉलिटी को आप इतने तरीके से पढ़ जाइए कि उसमें से दस में से दस सही हो जाए। क्योंकि दो तिहाई दो तिहाई सही होना है, टू थर्ड सही होना है। तो किसी में अगर मान लो हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा तो किसी सेक्शन में फिफ्टी परसेंट से भी काम चल जाएगा।
या 40% से भी काम चल जाएगा, 30% से भी काम चल जाएगा। तो कहीं आपको क्या करना होगा, पूरे 100% सही करने पड़ेंगे। तो आपको चुनना पड़ेगा इसमें से। लेकिन ये चीज इस लेवल पे आके नहीं डिसाइड होता है। 71 के लिए डिसाइड करने का टाइम ये नहीं है, ये 70 के लिए डिसाइड करने का टाइम है कि अब आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है। तो जब ज्यादा टाइम नहीं है तो मैं अपना जो स्ट्रांग एरिया है उसी पर, उसी पर पड़ जाऊं। 71 के लिए तो है कि भाई आप अभी से जितना कोशिश कर सकते हैं पूरे 8 के 8 में, ये लास्ट में जाके एक आध महीना जब एग्जाम रहेगा तब डिसाइड करेंगे कि हम कौन से एरिया पे ज्यादा फोकस करें और किस एरिया पे कम फोकस करें। तो एक ऑप्शन अभी भी बचता है इस 8 सेक्शन में। और आप जानते हैं कि एक जैसे मान लो हिस्ट्री है, ज्योग्राफी, साइंस और बिहार स्पेशल, ये 4 सेक्शन हैं सबसे इंपॉर्टेंट। एक और मान लें करंट अफेयर्स, क्योंकि इसका भी ऑपरेशन सर्जरी करना ज्यादा मुश्किल नहीं है। क्यों ऑपरेशन सर्जरी करना ज्यादा मुश्किल नहीं है करंट अफेयर्स का? भाई पीछे 8 महीने का प्रतियोगिता दर्पण उठा करके उसका एक एक लाइन पढ़ जाए तो ऐसा कौन सा करंट अफेयर्स होगा जो कि छन जाएगा, उसमें से छूट जाएगा? ऐसा नहीं हो पाएगा। प्रतियोगिता दर्पण जनरली क्या होता है, कोई भी एक तरह का मैगजीन जो स्टैंडर्ड मैगजीन है वो उस महीने का, लास्ट महीने का, वो हर छोटी-छोटी घटना को वो कवर करते हैं। तो सारी घटनाओं में से पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से जो शुरू का 30-40 पेज है, एक नेशनल है, एक इंटरनेशनल है, एक इकोनॉमिक है, एक स्पोर्ट्स वाला है, एक मिसलेनियस का है, इतना ही होता है। नेशनल, इंटरनेशनल, इकोनॉमी, स्पोर्ट्स और मिसलेनियस, यही 5 होता है। तो ये 5 में हमें लग रहा है कि जनरली 20 पेज के आसपास होता है, 20 से 25 पेज। उस 20 पेज को उसमें से अगर फाड़ लें और उसको स्टेपल कर लें और ऐसे 8 मैगजीन में से फाड़ लें तो करंट अफेयर्स का सर्जरी हो जाएगा। एक 1/4 बच जाएगा, वो होगा बिहार वाला, 3/4 हो जाएगा, 1/4 रह जाएगा बिहार का। तो अगर इसमें से मान लो यहां पे कितने आएंगे, 20 क्वेश्चन आएंगे, और 20 क्वेश्चन में 15 होगा नेशनल और इंटरनेशनल वाला, नेशनल, और 5 क्वेश्चन होगा, 5 होगा बिहार का। यहां पर करंट अफेयर्स के नाम पे नहीं, बिहार सरकार की कोई योजना हो या बिहार सरकार का कोई, कोई स्कीम हो, कोई, अ, और घटना वगैरह की, जैसे क्वेश्चन होता है कि हाल ही में बिहार में एक अलग विभाग की स्थापना की गई है, ठीक है, यह विभाग है, a separate department established recently in Bihar, ठीक है, दिस डिपार्टमेंट इज, क्योंकि सेंटर में जितने भी, अ, जो सेंटर में जो मंत्री होते हैं सेंटर, सेंटर उसको मंत्रालय बोलते हैं, मिनिस्ट्रीज बोलते हैं। स्टेट में वो मिनिस्ट्रीज ना होकर के उसको डिपार्टमेंट्स बोला जाता है, विभाग। जैसे गृह विभाग, home, department of home, department of finance, department of agriculture, department of land revenue, land reform and land revenue, department of fisheries. तो स्टेट में डिपार्टमेंट होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। सेंटर में मिनिस्ट्रीज होता है। क्लियर है? तो स्टेट में अभी बिहार में एक अलग विभाग खोला गया, यह विभाग है, चार ऑप्शन मान लो है। तो ऐसे ऐसे इस तरह का बिहार का करंट अफेयर्स पूछा जाएगा। ठीक है, आप जानते हैं खेल विभाग खोला गया है। ठीक है, खेल विभाग राजगीर में नहीं खोला गया है, खेल विभाग खोला गया है। फिर एक दूसरा क्वेश्चन वहीं पे आ जाता है कि हाल ही में खेल विश्वविद्यालय की स्थापना की गई, हाल ही में बिहार में किसी शहर में विश्वविद्यालय की, खेल विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। चार ऑप्शन होगा, कौन सा हो जाएगा? राजगीर। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन ये बड़े ही इंडिकेटिव। बिहार बजट 2024-25 के अनुसार व्यय के अनुसार सही क्रम सजाएँ, अकॉर्डिंग टू एक्सपेंडिचर। ठीक है, अरेंज द डिफरेंट एरिया, ठीक है, इन बजट 2024-25, और उसमें एजुकेशन दिया हुआ है या, अ, हेल्थ दिया हुआ है, रोड ट्रांसपोर्टेशन, रूरल डेवलपमेंट, इस तरीके से दिया हुआ है। तो अगर आपने बजट को ठीक से पढ़ा हुआ है तो ये तो आता ही है एक्सपेंडिचर, हेड्स ऑफ एक्सपेंडिचर, 1 2 3 4 आप उसको अरेंज कर लेंगे। तो ये बिहार का करंट अफेयर्स होता है। बिहार का करंट, ठीक है, करंट प्राइस पर बिहार का जीएसडीपी, पर कैपिटा इनकम, बिहार का पर कैपिटा इनकम अभी न्यूज में है। उसी तरह से एक आ रहा है बिहार में बड़ी तेजी से, जो, अ, नोट्स में हमने प्रिंटेड नोट्स में शामिल करवा दिया है। प्रिंटेड नोट्स अपडेट है इकोनॉमिक्स का, दोनों, अ, पर थोड़े से बिजी हैं लोग इंटरव्यू वगैरह के चक्कर में, तो इसके लिए नहीं जा रहे हैं, नहीं तो बन गया है। और अब आपको दोनों रूप में ये आपके पास अवेलेबल रहेगा। एक इसका ऐप के ऊपर क्या करेंगे कि इसका पीडीएफ डल-, डलवा देंगे, तो उसमें क्या होता है कि कलर फॉर्म में आपको ये मिल जाएगा, और दूसरा हार्ड कॉपी रहेगा, क्या हार्ड कॉपी भी रह जाएगा। तो हार्ड कॉपी इस तरीके से हो गया है, बन गया है ये। ये इस तरीके से जब यही फोटो कॉपी होता है ना तो ये गड़बड़ हो जाता है। देखो ये जब फोटो कॉपी होता है ये, तो ये ऐप पे रहेगा ना, तो आप वहां से कभी चाहें तो देख सकते हैं। ये नहीं है, ये इस तरीके से।
तो ऐप के ऊपर वीडियो भी है और ऐप के ऊपर ही ये नोट्स भी हो जाएगा और साथ में हार्ड कॉपी भी रहेगा। ऐसे ऐसे है बजट वगैरह का। तो उसमें क्या होता है, फोटोकॉपी में जब जाता है तो ब्लैक एंड व्हाइट हो जाता है, तो वो नहीं रहेगा। ब्लैक एंड व्हाइट इसका इसी यही सेम पीडीएफ में हमने बोल दिया है कि पीडीएफ ऐप पे डाल दीजिए और फिर इसका हार्ड कॉपी, तो हार्ड कॉपी प्रिंट होने के लिए जाएगा, चूंकि इस बार कवर भी चेंज होना है, तो उस कवर ओवर चेंज होने में हो रहा है कि एक ही साथ का ये बिहार स्पेशल का दोनों booklet, Hindi English, Bihar economy का दोनों बुकलेट, पॉलिटी का दोनों बुकलेट, पीटी का, ये सब चेंज हो रहा है। तो चेंज हो रहा है तो उसमें थोड़े टाइम लग जा रहा है कि एक ही साथ जब जाए तो सब चला जाए, ठीक है। क्योंकि सत्तर में अब चेंज का कोई ज़्यादा रोल नहीं है, जो चेंज है सब इकहत्तर के लिए ही है, तो इसलिए थोड़ा डिले हो रहा है, हो जाएगा चेंज। तो उसी में देखो, तो ये बता रहे थे करंट अफेयर्स का, इसमें जाएंगे तो, तो ये एक बिहार स्पेशल भी बीस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन कल परसों शायद पीटी का टेस्ट, जो कल पीटी का टेस्ट हुआ था तो उसमें उन्होंने पूछा था बिहार विधानसभा के अध्यक्ष और बिहार विधानसभा के उपाध्यक्ष, अध्यक्ष कौन है, उपाध्यक्ष कौन है, उपाध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष तो सब जानते हैं, उपाध्यक्ष नहीं जानते हैं कोई। हम्म? बिहार विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन है और विधान परिषद के? देवेश चंद्र ठाकुर तो दिल्ली आ गए सांसद बनके, सीतामढ़ी से सांसद बन के आ गए हैं देवेश चंद्र ठाकुर। तो अभी बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष कौन है? ये क्या करेंगे ना, वो क्वेश्चन जब बनाएंगे इसका तो ए बी सी डी करके बताए निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है। बिहार राज्यपाल, बिहार विधानसभा अध्यक्ष, बिहार विधानसभा उपाध्यक्ष, बिहार विधान परिषद के सभापति, और उसमें से एक कोई गलत कर देंगे, नरेंद्र यादव जी को महेंद्र यादव जी कर दिया जाएगा। नहीं, नरेंद्र यादव जी को उपाध्यक्ष को नरेंद्र यादव जी हैं तो उनको क्या बना देंगे, महेंद्र यादव जी बना देंगे। हो गया गलत, आपका ध्यान गया नहीं वहां पे। तो ऐसे क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो इस तरह से बिहार को जानना पड़ेगा, तो उसमें आ जाएगा। तो बिहार स्पेशल हो गया, बिहार स्पेशल के तीनों पार्ट हैं, इसका ज्योग्राफिकल है, इसका इकोनॉमिक है, ठीक है, इसका हिस्टोरिकल है। अब बाकी तो जीके टाइप का हो जाता है, ठीक है। तो ये इसमें से तो आपको चुनना पड़ेगा। साइंस से कम से कम हमें लग रहा है कि तीस क्वेश्चन है, क्या तीस क्वेश्चन है साइंस के, बायोलॉजी फिजिक्स केमिस्ट्री, नहीं बायोलॉजी से पंद्रह और सात आठ फिजिक्स, सात आठ केमिस्ट्री, कई बार आगे पीछे भी थोड़ा हो सकता है। तो तीस क्वेश्चन। ज्योग्राफी से बीस क्वेश्चन यहां पर और दस क्वेश्चन के आसपास, पांच सात क्वेश्चन बिहार स्पेशल में, बिहार का ज्योग्राफी और इंडिया एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी, तो बीस क्वेश्चन यहां पे, और यहां से कितना, तीस क्वेश्चन।
तीस क्वेश्चन। कितना क्वेश्चन हो गया? आ? कितना हो गया? तीस, बीस, पचास और तीस, अस्सी अस्सी, बीस, सौ सौ, बीस, एक सौ बीस। और उसके बाद एक हो जाएगा कौन सा? अब उसके बाद मिसलिनियस। मिसलिनियस में इकोनॉमी, पॉलिटी और math reasoning, math and reasoning. अब आप तय कर लीजिए कि आपको कहां पर अभी तय कर लेना पड़ेगा कि कहां पर मेरा जीरो एरर होगा, कहां कहां जीरो एरर हो तो आप पास कर जाएंगे। भाई यहां पे जीरो एरर करना ही पड़ेगा, तो यहां जीरो एरर करेंगे तो यहां भी जीरो एरर हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? भाई बिहार स्पेशल का भी मेजोरिटी पार्ट हिस्ट्री ही है और हिस्ट्री से रिलेटेड ज्योग्राफी है। भाई जब हिस्ट्री को ठीक से बिहार, बिहार के इतिहास को ठीक से जानेंगे, जब चिरांद को जानेंगे तो ज्योग्राफी नहीं हो जाएगा। चिरांद किस नदी के किनारे है तो थोड़ा आसपास की चीजें तो देख ही लेते हैं। उस तरह से मान लो अगर मुंगेर में जा रहे हैं तो कुछ जानने के लिए, चेचर वगैरह के बारे में कुछ जानने जा रहे हैं तो बाकी जान ही लेंगे आपको। तो ये बिहार हिस्ट्री और बिहार ज्योग्राफी, तो ये जब तीस क्वेश्चन को ठीक करते हैं तो ये बीस क्वेश्चन ठीक हो जाता है। तो तीस बीस कितना हो गया? पचास हो गया। और फिर उसके बाद यहां पे थोड़े थोड़े एफर्ट लगाने ही पड़ेंगे, ये प्रोपोर्शनेट होता है, ध्यान देंगे तो जरूर समझ में आएगा, एकदम से ध्यान देंगे तो समझ में आएगा ही आएगा, और समझ में आएगा तो फिर वहां से क्वेश्चन भी बनेगा ही बनेगा। आप एकदम से मान लो जम्मू कश्मीर से स्टार्ट करें और अगर अंडमान निकोबार, पोर्ट ब्लेयर तक, अंडमान निकोबार तक चले जाएं, एक एक चीज को धीरे धीरे देखते हुए उसका ज्योग्राफिकल, फिजिकल, उसका सोशल, उसका इकोनॉमिक, नहीं उसका इंडस्ट्रियल, ये सब एक एक करके देखते चले जाएं तो बिहार का ज्योग्राफी, इंडिया का ज्योग्राफी को रोल आउट करना मुश्किल है। उसी तरह से कॉन्टिनेंट वाइज ले लें, लैटिन अमेरिका को ले लें, नॉर्थ अमेरिका को ले लें, यूरोप को ले लें, ऑस्ट्रेलिया को ले लें, एक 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 को ले लें। चलो आज चलते हैं ऑस्ट्रेलिया घूम के आते हैं। अब बोले कि नानी के यहाँ जाने का तो मन ही नहीं करता, आप ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही तय किया आपने कि आज दो दिन मैं कहां रहूंगा, ऑस्ट्रेलिया रहूंगा। और इस तरीके से ऑस्ट्रेलिया के बारे में कभी कोई डिस्कशन हुआ और आपसे पूछा गया तो ऑस्ट्रेलिया, एकदम आप ऑस्ट्रेलिया ऐसे बता रहे हैं जैसे कि बस ऑस्ट्रेलिया कल ही तो घूम के आया हूं। और एक से एक रोचक चीजें इंटरेस्टिंग तरीके से बता रहे हैं, किस तरह से मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन कहां पर है, कौन सा मेलबर्न कहां पे है, सिडनी कहां पे है, कौन कौन से पोर्ट हैं, क्या है क्या है, ये सब चीजों को, वहां के एथनिक लोग कौन होते हैं, न्यूजीलैंड के क्या क्या चैलेंजेस हैं न्यूजीलैंड में। तो आप इस तरीके से दो तीन दिन आप कहां पे रहते हैं, केवल ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं। दो तीन दिन जाकर के चार दिन कहां रहते हैं, लैटिन अमेरिका में रहते हैं। दो तीन दिन नॉर्थ अमेरिका में रहते हैं। नॉर्थ अमेरिका मतलब केवल अमेरिका नहीं होता, नॉर्थ अमेरिका में पचास देश हैं। जो नॉर्थ अमेरिका है उसमें पचास देश हैं, नॉर्थ अमेरिका में रहते हैं। फिर उसी तरह से कहां चले जाते हैं, थोड़ा यूरोप घूम के आते हैं, लास्ट में अफ्रीका जाते हैं, नहीं अफ्रीका से जाके जाते हैं, इंडिया यूरो एशिया में आते हैं। तो इस तरीके से मैप के ऊपर, एटलस के ऊपर अगर पूरे विश्व घूम के अगर लौट के आ जाते हैं, ज्योग्राफी का आधा क्वेश्चन ही सही हो जाएगा।
लेकिन ये इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसके लिए जानना पड़ेगा। दो तीन लोग आपस में मिल गए कि तुम यूरोप घूम लो, मैं ऑस्ट्रेलिया घूम लेता हूं, तुम लैटिन अमेरिका घूम लो, और एक आदमी को दे दिए कि ये मैप लो, और मैप लेकर के वो सारा एक दूसरे को बता दिए, तो नई चीजें हो जाएंगी। थोड़े पार्टिसिपेटिव तरीके से कर ले तो। तो हमें तो असर होता है जो पास करते हैं। देखो BPSC पीटी जो पास करते हैं उनका 100 क्वेश्चन सही नहीं होता है, उनका 120-20 क्वेश्चन सही होता है, उनका सब सही होता है। जब ढंग से आप पढ़ेंगे तो क्यों गलत होगा? जब हम हिस्ट्री ठीक से पढ़ेंगे तो क्यों गलत होगा हमारा? जब साइंस ठीक से पढ़ेंगे तो क्यों गलत होगा? जो नहीं पढ़ते हैं वही स्ट्रगल करते हैं, नब्बे सौ नब्बे सौ के बीच में स्ट्रगल करते हैं। जब हम सिलेबस को ठीक से पढ़ रहे थे तो हमारा क्यों गलत होगा? जब हम ऑस्ट्रेलिया जाके घूमने ही गए थे तो वहां क्यों कुछ छोड़ के आएंगे? और जब नहीं छोड़ के आएंगे तो ऑस्ट्रेलिया से कोई क्वेश्चन पूछेगा तो कैसे गलत हो जाएगा? विश्व की जलवायु चुनौतियां हमारा टॉपिक हुआ क्लाइमेटिक, और उसको इंटरनेशनल से ले आया, नेशनल पे ले आया, बिहार में ले आया। और जब सारी चीजों को एक साथ एक पैटर्न में देखने की कोशिश करेंगे, climate change, global environmental challenges, ecological environment जब लेके चलेंगे तो हम फैलाते जाएंगे ना सब चीज को। तो दो तीन दिन जब उसी पे रहेंगे तो कैसे हमारा गलत होगा? वहां से क्वेश्चन पूछेगा, देखो कैसे सही होता है। जब साइंस में ही जाते हैं, ह्यूमन बॉडी लेते हैं, ह्यूमन बॉडी को लेकर के और उसका अंदर से और बाहर से एक मैप, इंडिया ह्यूमन का बॉडी मैप बनाते हैं, मैप बना करके सारा डायग्राम वहां खींच देते हैं एक एक चीज को, एक ह्यूमन बॉडी में ही। फिर हाथ को ही निकालते हैं, हाथ को लेकर बना देते हैं, सिर को लेते हैं, सिर को बना देते हैं, जूलॉजी वाला पार्ट नहीं हो जाएगा तो फिर। लेकिन फिर हम बोलने तो बोलना तो बहुत आसान है, लेकिन इसके लिए बहुत ज्यादा वो चाहिए, माने इंटरेस्ट ऑफ ए स्टडी, इंटरेस्ट माने कहा जाए उसके लिए सिलेक्शन के लिए आप में वो चाहिए, तेजी होनी चाहिए। और कहा जाता है कि फिर आप खुद से चेक करके देखिए, ये कहा जाता है सेल्फ रियलाइजेशन। आज के डेट में स्पिरिचुअलिटी में सबसे ज्यादा ध्यान किस बात पे दिया जा रहा है? बाहर की चीजों पे नहीं दिया जा रहा है। आज के डेट में स्पिरिचुअलिटी में हमने कई बार यूट्यूब कुछ देखा, आप देख रहे होंगे कि इंडिया को विश्व स्तर पे, India, Indians are not trouble in any country. भारतीय विश्व के किसी देश में ट्रबल नहीं है, ठीक है, किसी देश में ट्रबल नहीं है। क्यों? जो इंडियंस हैं वो चाहे कनाडा, किसी भी देश में जाइए, वहां के डायस्पोरा में वहां के लिए एसेट्स के, वहां के लिए बर्डन नहीं है। इवन गल्फ कंट्रीज में भी Indians are not trouble maker. भारतीय, आपने कभी सुना है कि किसी भारतीय को वहां से डिपोर्ट किया गया? जबकि आपने बहुत सारे पाकिस्तान के लोगों को सुना होगा कि वहां से लोगों को जहाज भर भर के डिपोर्ट किया गया। इंडियंस को तो नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है? क्योंकि हम जाकर के वहां के चीजों उनके अनुसार ढल जाते हैं, उनके अकॉर्डिंग हो जाते हैं, और उनके लिए एसेट्स, मेहनती तो होते ही हैं इंडियंस, मेहनती होते हैं, प्लस आर्गुमेंटेटिव नहीं होते हैं ज्यादा, किंतु परंतु वाले अदरवाइज विश्व में तो किंतु परंतु वाले लोग तो होते ही हैं। एक ममता बनर्जी हैं, कमला हैरिस के ऊपर एक आरोप लगा ग्लोबल उसमें अमेरिका में कि शी इज नॉट मदर, माने वो मदर नहीं है, कमला हैरिस एडॉप्टेड चाइल्ड है, उनका अपना बच्चा नहीं है। तो एक अमेरिकन ने ही कमला हैरिस पे आरोप लगाया कि ये मदर की फीलिंग कैसे जान सकती है ये, and hence she is not suitable for president, क्योंकि ये मदर टाइप का जो इमोशन है वो इसके पास नहीं है, क्योंकि इसका बच्चा तो एडॉप्टेड है। आप समझ रहे हैं, कमला हैरिस को अपना बच्चा नहीं है, इसलिए वो इस चीज को समझ नहीं पाएगी, इसलिए वो प्रेसिडेंट नहीं बननी चाहिए उसको। एक दिन टाइम्स ऑफ इंडिया में या इंडियन एक्सप्रेस में था, हम उसको पढ़ रहे थे। अकेले ममता बनर्जी, सोचो कितनी ज्यादा, मैंने कहा जाए एग्रेसिव है ममता बनर्जी। हम शुरू से वैसे जानते हैं ममता बनर्जी को। अभी मैं सत्रह तारीख के आसपास गया था, धनबाद गया था, तो उधर बहुत बारिश हो रही थी, चार पांच दिन खूब बारिश हुई। तो जो डीवीसी है दामोदर घाटी, घर के पास ही हम लोगों के है, तो पानी भर गया बहुत ज्यादा, होता हर जगह होता है। बांग्लादेश में आपने देखा होगा कि पानी भर गया, बांग्लादेश को छोड़ दिया गया, तो वहां बाढ़ आ गया, तो बांग्लादेश ने कहा कि भारत दुश्मनी नहीं। ऐसा होता है हमेशा, डैम जब बनाते हैं पानी ज्यादा हो जाता है तो छोड़ा जाता है। ममता बनर्जी ने बराकर के पास, माइथन और बराकर बॉर्डर है जीटी रोड का, उसको दो दिन जाम कर दिया, रोक दिया। शुभेंदु अधिकारी ने पूछा कि भाई आप में इतना हिम्मत है तो आप लिख के क्यों नहीं ऑर्डर जारी कर रही हो, आप लिख के दो ना कि क्यों उसको रो-, हमने रोड जाम किया हुआ है। आपने ये हिम्मत नहीं है, आपने जो पुलिस वाले वहां खड़े हैं उनको ये आपने बता रखा है कि आगे बाढ़ है और हम नहीं चाहते हैं कि ट्रक वाले उसमें जाके डूबे, इसलिए हमने रोड ब्लॉक रखा है। आप समझ रहे हैं बात को? जीटी रोड पे कहीं एक बूंद पानी नहीं था, उसको इस आधार पर उसने रोक रखा था। और दो दिन तक हमें लग रहा है कि पांच हजार की दस हजार से ट्रकें बंगाल बॉर्डर पे इधर उधर जाके खड़ी हो गई थी। माने एक जो एग्रेसिवनेस, तो ऐसी भी पर्सनालिटी होती है। तो Indians are not aggressive like Mamata Banerjee, ये इंडियंस का नेचर नहीं है, ठीक है। तो उसमें जाएंगे तो एडजस्ट कर जाते हैं इंडिया वाले सब जगह। क्यों? क्योंकि इंडिया में सबसे बड़ी बात है कि मेन फोकस अभी एक सॉफ्ट डिप्लोमेसी इंडिया काम कर रहा है, फोकसिंग ऑन इंटरनल पीस। जो आपकी विशेषताएं हैं, पूरा विश्व आज परेशान है। इजराइल हो, हमास हो, हिजबुल्लाह हो, यूक्रेन हो, रसिया हो, अमेरिका हो, पूरा यूरोप हो, सब परेशान है। और उसमें जो इंडियन फीचर्स है वो क्या कर रहा है, लोगों को अंदर से शांति दे रहा है। इसलिए देखो कहा जाता है कि आज से दस पंद्रह साल रुक जाइए, बीस साल रुक जाइए, पूरा रसिया इस्कॉन में कन्वर्ट हो जाएगा।
इस्कॉन हरे राम हरे कृष्ण वाले जो हैं ये जितने तेजी से फैल रहे हैं, और सबसे अच्छी बात है कि इनका कहीं विरोध नहीं हो रहा है, योगा का कहीं विरोध नहीं हो रहा है। माने लोगों को एक रे ऑफ होप के रूप में, आशा की किरण के इस एकाकीपन में लोगों को एक आशा की किरण के रूप में दिख रहा है। क्या मीनिंग हुआ? इंटरनल फीलिंग। आपके साथ भी क्या, कौन पास करेगा bpsc, कौन पास करता होगा, कौन पास करता होगा जो पढ़ेगा, है? पास करने की किसमें कितनी क्या इच्छा शक्ति है, वो अंदर से जो कहा जाता है। और हम तब से यही बता रहे कि अंदर वाला जगा लीजिए। और अभी तक जितनी चीज बातें बोला है हमने, वो सब वही अंदर वाले को जगाने के लिए बोला है कि इट्स नॉट डिफिकल्ट। हमने कट ऑफ बताया, हम वहां 140 लिख देते तो चाहे हम कितना भी समझाते, हम ये कट ऑफ इसलिए बनवा के ले आए क्योंकि हमें आपको दिखाना था कि cut off is not unachievable. ये जो कट ऑफ है वो किसी के लिए भी अनअचीवेबल नहीं है, इसलिए हम बनवा के ले आए। और पेपर इसलिए खोल के दिखाया आपको कि पेपर देख के आप मान लीजिए इस बात को कि 150 में 40 क्वेश्चन हम मल्टीपल चॉइस हम उस तरह से मल्टीपल ऑप्शंस वाले बोल सकते हैं, लेकिन 110 क्वेश्चन अभी भी है जो कि सीधा एबीसीडी पर है, जो कि सीधे नॉलेज से जुड़ता है, सीधे प्रैक्टिस से जुड़ता है। तो हम वही आपको बार-बार इस बात को मोटिवेट करने के लिए मैं ये सारी चर्चाएं कर रहा हूं कि पास वही करेगा जिसको कि अंदर से सफलता के लिए। और फिर वही बात है कि ना पेपर डिफिकल्ट है, ना कट ऑफ है, ना कंटेंट डिफिकल्ट है। कंटेंट भी डिफिकल्ट नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप पढ़ने के लिए बैठते हैं और सब आपके सिर के ऊपर से जाता है, ऐसा होता है bpsc में? ऐसा कुछ भी नहीं है। ना ये हिस्ट्री में है, ना ज्योग्राफी में है, ना साइंस में है, ना बायोलॉजी। साइंस थोड़ा बहुत जो हो सकता है कुछ, लेकिन यहां पर जो साइंस पूछा जाता है वो इतना डिफिकल्ट नहीं होता है। बेसिक साइंस है ये, और बेसिक साइंस को अगर जिम्मेवारी के साथ पढ़ लिया जाए तो सब याद हो जाएगा। और फिर वहीं पे एक बात आता है कि मान लो ज्योग्राफी, यहां पे हम 30 में से 15 ही सही मान लेते हैं, 15 छोड़ देते हैं। ये तो विटामिन सी का केमिकल नाम क्या है, और इसमें साइंस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ कुछ नैनो टेक्नोलॉजी में नैनो क्या है, यही सब क्वेश्चन पूछेगा तब भी 15 हो जाएगा। पेपर उठा के देखना। तो 15 क्वेश्चन यहां से छोड़ देते हैं और यहां पे, यहां पे 28 29 कर लेते हैं, यहां पे कर लेते हैं, बिहार स्पेशल में कर लेते हैं, करंट अफेयर्स में कर लेते हैं, तो ये 15 कंपनसेट नहीं हो जाएगा। और अभी भी तो पॉलिटी बचा हुआ है ना 10 में 10 के लिए, इकोनॉमी भी बचा हुआ है 6 क्वेश्चन के लिए, मैथ रीजनिंग भी बचा हुआ है 5 क्वेश्चन के लिए, 5 क्वेश्चन के लिए मैथ भी बचा हुआ है, तब भी तो यहाँ पे तो और ये 10 भी सही होगा, 10 भी होगा तब भी हो जाएगा। जोड़ के देख लो। तो कहने का मतलब तीनों चीज मुश्किल नहीं है, कंटेंट मुश्किल नहीं है। आज यहाँ पे फिजिक्स का न्यूमेरिकल हल कराने लगे, आधे लोग सो जाएंगे, नहीं सो जाएंगे।
ठीक है, तो आप यहाँ पे कंटेंट डिफिकल्ट नहीं है, पेपर डिफिकल्ट नहीं है, कट ऑफ ज्यादा नहीं है, और जो आप कर रहे हैं इससे न सिर्फ आपका जीवन सुधरेगा बल्कि हा? ये बात हम अपनी बेटी को समझाते हैं। हम जानते हैं कि हम उसको बोलेंगे तो उसको समझ में, जब ग्यारहवीं क्लास में पढ़ती है वो समझती ही नहीं है, तो उसको हम समझाते हैं कि बेटा पढ़ लो नहीं तो फिर अगला जनरेशन खराब हो जाएगा। हमको लगता है कि तब इस बात पे हो सकता है ये बात काम कर जाए, क्योंकि फीमेल थी, बहुत बड़े अमीर आदमी थे, बहुत अमीर थे, एक बेटी थी और बेटी बहुत शराब पीती थी, अनमैरिड थी, बहुत शराब पीती थी, लिकर कंज्यूम करती थी, एकदम परेशान परेशान थे। जब तक आप ये सब गलत काम करते हैं तब आपको, लेकिन जब अगला जनरेशन यही काम करने लगता है तब आपको समझ में आता है कि अरे ये तो बहुत गलत है। तो जब वो अपना पार्टी करते थे, अब बेटी देखती थी, और कब बेटी ने बेटी भी पार्टी करना शुरू कर दी उनको पता ही नहीं चला, और उनसे ज्यादा पार्टी करने लगी वो। बहुत समझाए, बहुत डॉक्टर के पास ले गए, कहां कहां ले गए, कुछ नहीं सुनने के तैयार थी। मैंने नहीं होता है परेशान परेशान हो जाना। तब फिर एक डॉक्टर के पास ले गए और डॉक्टर ने उनको उसको कहा कि बेटा तुम आराम से पी सकती हो, कोई दिक्कत नहीं है, जितना पीना हो, लेकिन एक बात की गारंटी है कि तुम इसी तरह से अगर और थोड़े दिन पीती रही तो तुम कभी मां नहीं बन पाओगी। क्या बोला डॉक्टर ने? लीकर तो कंज्यूम करते रहो तुम, लेकिन ये चीज तुम्हारा नहीं होगा। अगले दिन से उसने शराब पीना छोड़ दिया, क्योंकि ये कोई फीमेल जानबूझ के नहीं कर सकती। तो वही बात है आपके लिए भी, मत पढ़िए, अपना तो खराब होगा ही होगा, अगला जनरेशन भी जाके कहीं बकरी चराएगा फिर, और तब समझ में आएगा कि तब उस समय कितना भी घूसा मारेंगे, तुम पढ़ो पढ़ो पढ़ो, तो पढ़ने वाला नहीं है। इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, दो दो हजार की वैकेंसी में जब एक नौकरी नहीं मिल रहा है, सोशल मीडिया के हीरो बन रहे हैं, तो आगे क्या होगा कौन जानता है। कल ही आरजेडी के शासन आ जाए, कल ही आरजेडी का शासन आ जाए, क्या बदल जाएगा? आप इस बात गारंटी के साथ, तेजस्वी ना अच्छे हैं, बाकी उनके टीम के लोग अच्छे हैं, इस बात की गारंटी है, और बाकी अपने टीम के लोगों को कंट्रोल कर लेंगे, वो है उनमें क्षमता इतनी, किसी हाल में उनकी क्षमता नहीं है। दानापुर के विधायक को तो कंट्रोल ही नहीं कर सकते भाई। दानापुर के जो विधायक हैं, अभी विरोध कर दिया था उन्होंने, जब मीसा जी, मीसा भारती को टिकट दिया गया तो वो विरोध कर दिए थे कि नहीं ये टिकट तो मेरा है, तो कहां कंट्रोल कर पाएंगे वो? ठीक है, तो आगे bpsc कब तक अच्छा रहेगा, और ये बड़ा सौभाग्य की बात है कि पीछे दस साल से bpsc अच्छा है।
और आपको लगता होगा कि पता नहीं हम ऐसे ही बोलते रहते हैं, कभी मॉक इंटरव्यू का वीडियो देख लेना तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे लोग इंटरव्यू पास करते हैं। आपको होगा ना कि करप्शन चलता होगा 20 लाख, 10 लाख, 15 लाख, आप कभी मॉक इंटरव्यू लाइव चलता है, ऑनलाइन चलता है, उस वीडियो को देख लेंगे तो जो ऑनलाइन देने वाले, मॉक देने वाले लोग हैं उसको देख करके आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, कि कैसे लोग bpsc पास करते हैं। और जब हमसे बार बार लोग, कई बार लोग बोलते हैं करप्शन होता है, ये होता है, और हम सौ, सौ परसेंट इसको खारिज करते हैं, तो उसके पीछे हमारा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होता है कि bpsc में करप्शन नहीं होता है। एक आध दो परसेंट की बात मैं नहीं करता हूं, लेकिन नीतीश कुमार जी के करप्शन नहीं करते हैं क्योंकि उनका अपना कोई इंटरेस्ट है नहीं, और बाकी लोगों को तो कंट्रोल कर लेते हैं वो। नीतीश कुमार जी के साथ सबसे अच्छी बात रही कि one man, one man government है वो, जो करना है सो उन्हीं को करना है खाली, बाकी लोगों को ज्यादा चलने नहीं देते हैं वो। ये बात, ये बात पूरी तरह से तेजस्वी जी के लिए लागू नहीं होता है, बाकी लोगों को रोक नहीं पाएंगे, ज्यादा नहीं रोक पाएंगे वो, ठीक है। तो यही बात है। तो ये सेक्शन है, तो अपना देखो इस पार्ट में, लास्ट पार्ट में यही है कि ये सब समझ लो, हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, साइंस का, बिहार स्पेशल का, करंट अफेयर्स में कौन कौन सा सेक्शन आपको, ठीक है। अब रह गई बात कि ये सब का इसमें हिस्ट्री में जा रहे हैं तो कॉपी, ठीक है, कॉपी आपके पास होना चाहिए। ये जो आठों सेक्शन यहां दिखाई दे रहा है, आठों सेक्शन का आपके पास क्या हो जाए, कॉपी हो जाए, ठीक है। और यहां पर भी जो मेंस का छह है उसका छह सेक्शन है मेंस में, कौन कौन से छह सेक्शन है मेंस में जा रहे हैं, चूंकि मेंस का भी अब टाइम आ रहा है, जैसे ही सत्रह नवंबर होगा, सत्रह नवंबर को पीटी होगा, उसके अगले दिन से ही मेंस की कहानी सत्तर के लिए स्टार्ट हो जाएंगी। अभी इसमें तो इकहत्तर में तो है ही। तो मेंस में जा रहे हैं तो मेंस में भाई GS paper one, GS paper, paper two और एसए। और देखो एक बात यहां पे क्लियर रख लो, जो इन दोनों इसके लिए जीएस पेपर वन तीन सौ नंबर ये, तीन सौ नंबर ये और तीन सौ नंबर, और तीनों मिला करके जो कट ऑफ जाता है, एवरेज कट ऑफ है फोर फिफ्टी जनरल कैटेगरी का, चार सौ इकहत्तर भी गया है, चार सौ पचपन, चार सौ पैंतालीस भी रहा है, माने four fifty out of nine hundred, four fifty cut off रहा है, फिफ्टी परसेंट। तो इसमें जाते हैं तो यहां पे जो तीन सेक्शन है, हिस्ट्री, करंट और डीआई, यहां पे तीन सेक्शन है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साइंस टेक। और एसए में फिर वही तीन सेक्शन है, यहां भी है एबीसी। दो बात की यहां से गारंटी है और तीसरी बात आपके ऊपर डिपेंड करेगा। दो बात की कौन सी गारंटी है? तीनों का, ये दोनों सेक्शन का एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, ये छोड़ दिया क्योंकि ये तो मैथ है। ये जो छह सेक्शन दिखाई दे रहा है और यहां पर ये एसए का तीन, ए, बी और सी, दो बात की गारंटी है कोचिंग की तरफ से। कौन कौन सी बात की? रेलेवेंट मटेरियल। रेलेवेंट मतलब होता है काम का, और ये बीपीएससी के लिए बड़ा रिस्की है, काम का मटेरियल। काम का मटेरियल मतलब क्या है? जैसे इकोनॉमी का ही एक बेस्ट एग्जांपल लें, बीपीएससी इस मामले में यूपी से डिफरेंट है कि यूपी पीसीएस ने क्या कर रखा है कि इंडियन और यूपी दोनों को अलग-अलग रखा है, राजस्थान भी अलग-अलग रखा है। राजस्थान में राजस्थान स्पेशल के क्वेश्चन अलग से आते हैं और इंडियन वाले अलग से आता है। यूपी में भी इंडियन वाला अलग से आता है और यूपी स्पेशल अलग से आता है। बिहार में मेंस में ऐसा कोई सेपरेशन नहीं है। बिहार में ये सब मिक्स है। भारत छोड़ो, क्विट इंडिया मूवमेंट इन बिहार के संदर्भ में, 1857 बिहार के संदर्भ में, संथाल बिहार ही है, चंपारण बिहार ही है, ठीक है, जाएंगे तो मधुबनी बिहार ही है, पटना कलम बिहार ही है, मौर्य आर्ट बिहार ही है, ठीक है, इस तरीके से मौर्य आर्ट को पूरे देश के संदर्भ में लेके बिहार पे ही अटकाना है बौद्ध धर्म का। उसके बाद जाते हैं तो यहां करंट अफेयर्स में भी एक आध दो क्वेश्चन बिहार से, यहां पे जाए जब इकोनॉमी की ही बात करें तो औद्योगिक विकास बिहार का संदर्भ, कृषि विकास बिहार का संदर्भ, जनसांख्यिकीय लाभांश डेमोग्राफिक डिविडेंड बिहार का, अनएम्प्लॉयमेंट बिहार, तो हर जगह पॉवर्टी बिहार, ये इसके साथ। तो रेलेवेंट मैटर का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा पॉवर्टी हेडिंग जब लिखा गया है तो उसी के अंदर में इंडियन और बिहार दोनों रहे, क्योंकि अगर इंडियन, अगर मान लो यही चीज, अगर यही पॉवर्टी अगर यूपी के लिए होगा, यही पॉवर्टी अगर, अ, राजस्थान के लिए होगा, यही पॉवर्टी अगर यूपीएससी के लिए होगा, तो उसमें बिहार नहीं होगा। बिहार सिर्फ इतना ही होगा कि बिहार में सबसे अधिक गरीबी है और केरला में सबसे कम गरीबी है, इतना ही बिहार होगा, अदरवाइज बिहार नहीं होगा। लेकिन वही पॉवर्टी अगर बीपीएससी के लिए है तो उसके लिए क्या हो जाएगा, हर पैरा में बिहार आ जाएगा, इंडिया के साथ साथ बिहार, बिहार गरीबी की स्थिति इंडिया बिहार, गरीबी के कारण इंडिया बिहार, गरीबी दूर करने के उपाय इंडिया बिहार, उपायों की विफलता इंडिया और बिहार। तो इसको बोलते हैं रेलेवेंट मटेरियल एक। तो ये तो अपने यहां से मिल जाएगा सबका। और दूसरा चीज क्या मिल जाएगा, ये जो मैटर होगा वो मैटर, मैटर साइंटिफिकली अरेंज्ड होगा।
एक ये मिसमैनेज्ड नहीं होगा। मिसमैनेज्ड का मतलब होता है और मैनेज्ड का मतलब होता है, जैसे आपको कहीं बोलने जाना है, कोई सेमिनार है और सेमिनार में आपको बोलने जाना है, तो क्या चीज याद करके जाते हैं? दो चीज तो याद करके जाते हैं ना, एक विषय वस्तु, कंटेंट, और सेकंड किस क्रम में बोलना है, पहले क्या, फिर क्या, फिर क्या, फिर क्या, यही ये करके जाते हैं। तो इसको बोलते हैं थॉट प्लान, टॉपिक का अरेंजमेंट। और जब टॉपिक का अरेंजमेंट पहले, तो टॉपिक जब अरेंज होके रहता है तो उसके आगे की बातें तो अपने आप ही याद आने लगती हैं। और अगर ये टॉपिक अरेंज करके थॉट प्लान करके नहीं आते हैं, जैसे कि बिहार के फाइनेंस मिनिस्टर थे तो आए थे अपने यहाँ पढ़ाने के लिए, तो बड़ी अच्छी बात बताए, तो भाई अब दिल्ली प्रोफेसर वगैरह होते हैं तो अलग ही दुनिया होती है, वो अलग होते हैं। तो उनका बोलना था कि घंटा भर पढ़ाए, घंटा भर पढ़ाए, घंटा पढ़ाए, क्या मीनिंग होता है? वो कहां से शुरू किए, क्या बोले, कहां खत्म किए, कोई और छोर। तो ऐसे में जो श्रोता होते हैं वो सो जाते हैं, कुछ भी लेके नहीं जाते हैं। ठीक है, तो इसको यही मैं समझाना चाह रहा हूं, थॉट प्लान। तो जो आपका मैटर होगा वो सीक्वेंस, वो प्रॉपरली अरेंज्ड होगा, सारा टॉपिक, कोई भी टॉपिक मिक्सअप नहीं होगा। अब यहां से आपकी भूमिका स्टार्ट होती है। कैसे स्टार्ट होती है? लिखना। जनरली बोलते आप क्या है कि सर मुझे लिखने नहीं आता। तो लिखने नहीं आता तो इसका मतलब है कि यह गंभीर बीमारी का सूचक है। किस बात का सूचक है यह? इसका मतलब है कि आपके पास मैटर नहीं है, और मैटर नहीं है और वो प्रॉपरली अरेंज्ड नहीं है। अगर आप मैटर प्रॉपरली अरेंज्ड है, आपने कर रखा है, इन दो, ये दो सेक्शन को कंप्लीट कर रखा है, तो तीसरा सेक्शन आ जाएगा। लेकिन पहले उसके लिए क्या है? पहले उसके लिए मैटर हो, और वो मैटर तो दो तरह से आंसर लिखा जाता है। एक होता है पहले टॉपिक लिखा जाता है, लैंड रिफॉर्म। अब इसको पहले लिखिए, फ्री हैंड लिखिए, देखिए लिख पा रहे हैं कि नहीं लिख पा रहे हैं। What is the meaning of, what are the reason behind, what are the objective of, what are the steps for land reform, what are the challenges, ठीक है, what are the remedial measures, what, what type of steps government of Bihar is taking regarding land reform. आ रहा समझ में? इसको पहले इस तरीके से लिखिए।
लिख लिए एकदम से, माने आपका यह हाल रहा कि एक पेज आपको दिया और आपने फ्री हैंड लैंड रिफॉर्म को लिख डाला। मत इसमें घुमाओ उमाओ की कोशिश अभी मत करिए, अभी केवल क्या करिए, केवल टॉपिक लिखिए, सारा टॉपिक लिख जाइए। इसी तरह से नैनो टेक्नोलॉजी लिख जाइए, रोबोट्स लिख जाइए, लेजर लिख जाइए, स्पेस टेक्नोलॉजी का यूजेज लिख जाइए, सब लिख जाइए। और तब बारी आता है क्वेश्चन के डिमांड के अनुसार लिखना, उसके बाद आता है। आप गलती क्या करते हैं, क्या गलती करते हैं? सबसे पहले क्वेश्चन के अनुसार ही चलने आता नहीं है और 100 मीटर का रेस लगा, लगाने चले हैं, कहां से हो पाएगा? तो कौन सी बात हुई? पहले टॉपिक को याद किया जाता है, फिर टॉपिक लिखा जाता है और तब क्वेश्चन के डिमांड के अनुसार लिखा जाता है। ये तीसरा वाला पहले नहीं करिए, इससे कोई फायदा नहीं होगा। सिलेक्शन के लिए जरूरी है कि तीसरा। तो वही बात है कि ये दोनों तो कोचिंग से हो जाएगा। अब जो तीसरा वाला है वो तीसरा वाले को टॉप याद करके पहले टॉपिक लिखा और उसके बाद आकर के क्वेश्चन आंसर लिखा। एक बच्ची है, पढ़ी इंग्लिश मीडियम की, पहली बार में ही पास कर गई, इंटरव्यू दे दी, 69 का कॉपी लेके आई, कॉपी आ गया था ना रिजल्ट के पहले ही कॉपी तो आ ही गया था, बिना चेक किया हुआ कॉपी पहले आया था, अब चेक किया हुआ आएगा। तो हमने उसे पूछा कि तो डायग्राम क्यों नहीं यूज करी, बड़ा अच्छा, बहुत अच्छा लिखी थी। हमने पूछा कि डायग्राम क्यों नहीं लिखी थी, यूज करी थी। तो फिर बताएं कि सर इसमें लिख दिया, इस ऑप्शन में लिखा था, यहाँ वहाँ लिखा था, लिखा था, मैंने यहाँ कहीं नहीं लिखे थे। और हमें लगा कि हमने बोल भी दिया कि देखो थोड़ा रिस्क है मैं रिजल्ट पर, बहुत अच्छा राइटिंग खूब लिखी थी, पूरा सारा क्वेश्चन लिखा हुआ था, तब भी हमने कहा कि देखो बिहार है, ये थोड़ा रिस्क है रिजल्ट पर। और जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन सबसे पहले ग्रुप में से एग्जिट करी। होता है ना मेंस वालों का ग्रुप, जो आपका जैसा व्हाट्सएप ग्रुप है, तो जिस दिन पीटी का रिजल्ट आया उस दिन उसमें से एग्जिट हो अगर कोई होने लगे, इसका मतलब क्या है? और मेंस का रिजल्ट, मेंस का रिजल्ट आया है आज, बीपीएससी नाइन्थ मेंस का रिजल्ट, आज रिजल्ट आएगा, कल रिजल्ट आएगा, परसों रिजल्ट आएगा, खूब रिजल्ट रिजल्ट कर रहे हैं। जिस दिन रिजल्ट आया उसमें से अगर खटाखट कुछ कोई और आपका जानकार कोई उसमें से एग्जिट कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि फोन करके पूछेंगे कि हुआ कि नहीं हुआ, कि हो गया, जानकारी मिल गया कि नहीं हुआ है, मिल गया ना, हमने देखा वो एग्जिट कर गई। ठीक है, तो फिर वही बात है, पास करने के लिए हमने कहा कि पास करने के लिए तो एक तो इंटरनल जो इच्छा शक्ति जागना होगा, माने बाई रिस्पॉन्सिबिलिटी, इससे आसान काम कोई है ही नहीं। नहीं पास करके थोड़ा देख लीजिए कितनी समस्या है जीवन में।
और पास करके देख लीजिए कितना आसान है जीवन। नंबर वन। नंबर टू, ये जो मेंस का आंसर लिखने में एक प्रैक्टिकली क्लास में भी देखो हम लोग कितना डायग्राम यूज करते हैं, आप उससे भी चार कदम आगे जाकर के डायग्राम यूज करिए। आपके पास गूगल इमेज है, कोई भी टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, गूगल इमेज में जाकर के वहां से कोई डायग्राम उठाया, उसको लिखा। अगर उसी लड़की की कॉपी में अगर मुझे दिख गया होता, अगर हर क्वेश्चन में दो तीन चार, दो तीन चार डायग्राम अगर मुझे दिख गया होता तो मैं गारंटी के साथ बोल देता कि तुम्हारा हो जाएगा। अरे मैं डाउटफुल हो गया, क्योंकि मुझे लगा कि पिछली बार भी उसका बॉर्डर पे ही हुआ था, और उसका रीजन ये था कि मान नहीं रही थी डायग्राम यूज करने के लिए। बोल रहे थे कि डायग्राम यूज करो, बार बार क्लास में भी बोलते ही रहते हैं डायग्राम यूज करो, फिर डायग्राम नहीं यूज करी थी, इस बार फेल हो गई। ठीक है, तो इसीलिए मान जाने वाली बात है कि मान जाइए, मेंस में क्या डायग्राम यूज करिए। साधारण सा हिंदी माध्यम में अच्छे एवरेज राइटिंग के साथ भी अगर लिख दोगे और डायग्राम यूज कर लोगे तो हो जाएगा। ठीक है, माने कोई आपको मेंस क्वालिफाई करने से नहीं रोक सकता है, बट डायग्राम यूज करने का प्रैक्टिस, क्योंकि bpsc में सबसे बड़ी दिक्कत इस बात की हो गई है कि वो पढ़ते नहीं हैं। वहां पे जो कॉपी जा-, कॉपी जांचने के लिए बैठते हैं, आप जितना, आप अपने आंसर के प्रति जितना इमोशनल हैं उतना वो इमोशनल नहीं है। वो एक बार बैठेंगे तो कितना सारा कॉपी उनको स्क्रॉल करना है, और जैसे ही स्क्रीन के ऊपर मान लो कोई डाय-, जैसे ही डायग्राम आया, कोई बना करके डायग्राम आया हुआ है, एकदम से क्या हो जाएगा, वो आपका आंसर बोलने लगेगा। हर क्वेश्चन पे पटना कलम लिखा, जैसे पटना, पटना जैसे मौर्यन आर्ट लिखा है, और मौर्यन आर्ट में ही जैसे इंट्रोडक्शन लिखा दो पार्ट में बांटा, फिर लिखा court art, folk art, court art के जो एग्जाम्पल हैं आपने स्तूप ही बना दिया, डायग्राम बना दिया, फिर अगले पेज पे गए स्तंभ, फिर उसका बना दिया, फिर आगे की तरफ गए और आंसर बढ़ाते जा रहे हैं, डायग्राम बनाते जा रहे हैं, आंसर बढ़ाते जा रहे हैं, डायग्राम बनाते जा रहे हैं। तो जैसे ही कॉपी को स्क्रॉल करेगा एग्जामिनर अगर अपने स्क्रीन पर, तो आपको नहीं लगता है कि अब bpsc में जरूरत कितना है, 450 तो कट ऑफ जा रहा है। इसका मतलब वो आपके आंसर में अगर 60-70% मार्क्स भी दे दे रहे हैं तो आप कट ऑफ से कम से कम तीस और चालीस नंबर ऊपर रहेंगे, और 30-40 नंबर कट ऑफ से ऊपर रहिए और उधर से 80 नंबर ले आइए इंटरव्यू से, आपका रैंक नहीं आ जाएगा। और ये रैंक इतना इंपॉर्टेंट है कि लास्ट तक जब तक रिटायर नहीं करेंगे तब तक ये रैंक ही काम आएगा। इसी रैंक के आधार पर प्रमोशन होता है। इस बार ही वीडियो जो तिरपन पचपन के वीडियो थे उसमें 80 लोगों को लेवल 11 में ले गया और बाकी लोगों को लेवल 9 में ले गया। केवल रैंक में डिफरेंस के कारण कम से कम 10,000 सैलरी का डिफरेंस हो गया। लेवल 11 आईएएस का रैंक, आईएएस का सैलरी हो गया और लेवल 9 में रह गए। तो रैंक का इतना इंपॉर्टेंट होता है, इंपॉर्टेंस होता है। तो ये बात है। तो यहाँ पे जो कोचिंग का काम है, तो कोचिंग का काम तो हम लोग करा देंगे। इसमें ये दो वाला पार्ट तो करा ही देते हैं, साइंस टेक्नोलॉजी तो हम ही कराना होता है और जगह इकोनॉमी हमको कराना होता है, ज्योग्राफी करा ही देते हैं, बाकी लोग तो कराते ही हैं सब लोग। ठीक बात है। तो ये चीज, तो इन बातों को ध्यान और इससे तो फिर मैंने देखो, अब सबसे बड़ी बात यहीं पे अगर यूपी पीसीएस का सिलेबस खोल के रख दूं ना, तो फिर आप चाहे झारखंड का सिलेबस खोल के रख दूं, आप तनाव में आ जाएंगे। अगर झारखंड का सिलेबस अगर खोल के यहां रख दूं, तनाव में आ जाएंगे।
और वही bpsc के सिलेबस में देखो, दो एक मिनट के अंदर में तो पूरा bpsc के सिलेबस डिस्कस कर दिया। कितना टाइम लगा हमको डिस्कस करने में? ये तो पांच से आठ को आठ सेक्शन यहां है और यही, यही bpsc है। इतने में यूपीपीएससी, यूपीएससी का सिलेबस इतने ही में डिस्कस हो जाएगा। इतने में यूपीएससी का सिलेबस डिस्कस, केवल एक पेपर का सिलेबस इतने में डिस्कस होगा। ये हिस्ट्री, ये ज्योग्राफी, ये सोशल इशू, सोशल जस्टिस, एक paper. History, ancient, medieval, modern, world अभी को छूटा हुआ है। और इस हिस्ट्री में ancient, medieval, modern, world divide नहीं होता है, यहाँ टॉपिक डिवाइड होता है। आप समझ रहे हैं कितना आसान काम आप कर रहे हैं, आप डिफिकल्ट काम नहीं कर रहे हैं। ना इसका सिलेबस बड़ा है, ना इसका कंटेंट डिफिकल्ट है, ना इसका पेपर डिफिकल्ट है। पेपर भी सारा पेपर प्रेडिक्टेड है, डीआई का पेपर पूरी तरह से प्रेडिक्टेड है। चार क्वेश्चन आता है, दो क्वेश्चन लिखना है, चार आता है, दो लिखना है, बहत्तर नंबर आता है, पचास नंबर भी अगर आ जाता है तो इसने अपना काम कर दिया। अल्टीमेटली फोर फिफ्टी ही तो चाहिए। तो इससे यहां से अगर फिफ्टी परसेंट मार्क्स आ गया तो अपने, इसने तो अपना काम कर दिया। आपका डीआई बहुत खराब है तब भी इसने अपना काम कर दिया, ठीक है। तो bpsc, अब ये लास्ट में एक, जैसे जो bpsc इकहत्तर वाले लोग हैं उनके लिए यही है, टाइम मैनेजमेंट जिसको कहा जाता है। अभी के टाइम पे मेंस पढ़ लीजिए। माने दो पढ़ाई का देखो दो बात है, दिल्ली में आकर के दो बातें होती हैं। एक है चौबीस घंटा टाइम आपके पास है, एक आपके सामने ये भी दिक्कत है कि चौबीस घंटों को कैसे यूज करूं, दिन ही नहीं कटता है। नहीं, अगर आप, अगर आप इंगेजमेंट, अगर आपने आपको इंगेज नहीं किया हुआ है और वो हमने मन से कहा कि मन से आपने जीत रखा है अपने आप को कि एक बार इस कुर्सी पर पलस्ती मार के बैठा और चार घंटा बैठे रहा, तीन चार टॉपिक को निपटाया, पटना कला, मौर्य नाट, पाल कला, मधुबनी, सबको निपटाया, तब उठा, फिर एक दो एक घंटा इधर उधर घूमा, और फिर एक बार बैठा, फिर तीन चार को निपटाया। जब इस डिटर्मिनेशन के साथ, तो देखो दो महीने के अंदर में आपको चीजें दिखने लगेंगी। इतना बड़ा इसका सिलेबस, लेकिन वो चीज वो कैसे चेक करेंगे? आपसे तीन चार घंटा बैठा जा रहा है कि नहीं बैठा जा रहा है। अगर बैठ जा रहे हैं तो आपको कोई नहीं रोक सकता है पास करने से। और फिर वही बात है, इसके लिए ना कास्ट की जरूरत है, ना, ना कोई रिलीजन का बेस है, ना अमीरी ना गरीबी। इसके लिए कौन सा अमीरी, ये जो सिलेबस था इसके लिए कौन सा अमीरी गरीबी की जरूरत है? कोई कहे कि मेरे, मैं बहुत गरीब हूं, दिमाग से गरीब है, जरूरत से गरीब नहीं है, दिमाग से गरीब है, जरूरत से तो क-, क-, कोई मतलब ही नहीं बनता। इस सिलेबस में जरूरत की कोई जरूरत है ही नहीं, इसमें जाएंगे तो। तो ये इसमें से जैसे जब जो बताया कि डिटर्मिनेशन वाली इसमें, तो इकहत्तर में जा रहे हैं तो इकहत्तर में फिर वही बात है कि आज के डेट में सबसे बड़ा चैलेंज है कि टाइम कैसे यूज करूं। अब हम ही बेरोजगार होते हैं तो क्या करते हैं बिना मतलब का, हम तो वैसे बेरोजगार कम होते हैं।
सुबह से अपना कुछ कुछ काम नीचे हम लोग टहल वहल लेते हैं, उसके बाद टहल के जाते हैं तो फिर चाय पिया, तब तक शेयर बाजार खुल जाता है, वहाँ थोड़ा चमत्कार वगैरह देखते हैं, तब तक ऑफिस का फिर काम, ऑफिस शुरू हो जाता है, यहाँ आते हैं तो यहाँ का, फिर यहाँ से, तो हम तो अपने इंगेज कर ले। लेकिन अगर ये काम हमारे पास सैटरडे संडे को नहीं रहता है तब क्या करते हैं? अब सोचो कितनी माने फुल बेरोजगारी, पूर्ण बेरोजगारी जिसको कहा जाए, तो हम तो बेरोजगार नहीं रहते, हम तो कहीं कहीं चले जाते हैं, बाहर चले जाते हैं, घूम टहल आते हैं, अपना हॉबी प्रैक्टिस कर लेते हैं, ठीक है। कई लोगों को पूछते हैं कि क्या है हॉबी आपका, तो बोलते हैं ट्रैवलिंग। कहाँ गए? तो सर छह महीना पहले गए थे नानी के यहाँ। ये कौन सा हॉबी हुआ भाई? ट्रैवलिंग जब हॉबी है तो कुछ तो होना चाहिए ना, कुछ हॉबी में कुछ जगह बताइए कि भाई आप कहाँ कहाँ गए थे, किस तरह का ट्रैवलिंग आपको पसंद है, हिस्टोरिकल ट्रैवलिंग है, नेचुरल नेचर वर्शिपिंग आपको क्या आपको अच्छा लगता है, कहाँ कहाँ आप गए, क्या देखा आपने, क्योंकि जैसे ही नाम लेंगे फिर उसके बारे में पूछा जाएगा आपसे। तो ट्रैवलिंग हॉबी है तो बहुत अच्छा हॉबी है ट्रैवलिंग, अब बहुत इंगेजिंग हॉबी है, बहुत नॉलेजेबल, अच्छा एक्सपीरियंस हॉबी है, ठीक है। तो उसमें जाते हैं तो हॉबी जैसे मेरा हम तो, लेकिन एक मिनट के लिए कल्पना करके देखो कि अगर आपके पास, अगर आप खाली हैं तो क्या करते हैं आप? अपना ही लिख के देखिए कि आप खाली हैं तो क्या करते हैं। सब समय बिजी तो रहते नहीं हैं आप, तो क्या करते हैं? तो ये एक बच्चे के लिए सबसे बड़ी दिक्कत इसी बात की है कि वो अपने आप को इंगेज रखे। और हमें लगता है कि अपने यहाँ एक चीज तो होता ही है कि चार बजे से लेकर के साढ़े आठ बजे तक तो इंगेज यहाँ पर आप हो ही जाते हैं, या सुबह में आठ बजे से लेकर के यहां तक तो इंगेज हो ही जाते हैं आप, चार घंटा चार घंटा। और चार घंटा अगर फोर्सफुली इंगेज हो गए और इससे जो मैटर मिला चार घंटा और कमरे पे जाके और पढ़ लें अगर, क्योंकि इस चार घंटे का सबसे बड़ी, सबसे बड़ा इसका फायदा ये हुआ कि कमरे पर जाके कम से कम ये क्वेश्चन नहीं है कि क्या पढ़ूं। इस चार घंटे में इतना कुछ पढ़ाया गया है कि उस मैटर को और उससे रिलेटेड कोई बुक, कोई बुक को या कोई चीज को, तो ये डेली की समस्या का समाधान हो गया है कि चार घंटा कहां यूज करना है और उस चार घंटे के बाद क्या डेली क्या पढ़ना है। क्योंकि आप दस दिन मत आइए कोचिंग में और उसके बाद देखिए दस दिन कैसे आप यूज कर रहे हैं। रोज का एक ही क्वेश्चन होगा, क्या पढ़ूं। तो इसका दो फायदा हो गया, एक तो ये हो गया, तो इसलिए जो BPSC इकहत्तर वाले लोग हैं दो घंटा केवल पढ़ के जाके उसके बाद क्या करेंगे कमरे पे, तो इससे अच्छा है कि चार पांच घंटा, पांच महीने तक तो ये इंगेज करा देगा, इंटू फाइव मंथ्स, फाइव से सिक्स मंथ तक इंगेज हो जाएंगे यहां पर।
पांच महीने तक बिजी रहेंगे, और पांच महीने तक अगर बिजी रहेंगे कुछ पढ़ते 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 तो एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगा, क्योंकि आपके और एग्जाम हॉल के बीच का जो गैप है वो गैप कम हो जाएगा, और जैसे जैसे गैप कम होगा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, और कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा तो आपको खुद ही समझ में आने लगेगा कि मुझे और पढ़ना चाहिए, मुझे और क्या क्या मेरे अंदर में कमी है जिससे कि मेरा सिलेक्शन हो, तो ये हो जाएगा। तो एक तो ये, तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका ये है कि BPSC 71 वाले लोग, चूंकि आपका टाइम है अभी, तो टाइम है तो आप मेंस पीटी दोनों पढ़ के रखिए, मई तक ये काम कर सकते हैं आप, मेंस पीटी दोनों, और मई के बाद जून के बाद ये जो पीटी पढ़ा गया है मेंस का छह कॉपी बन जाएगा, पीटी का आठ कॉपी बन जाएगा, और मई के बाद फिर उसका रिवीजन, क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस, और फिर वही सितंबर में पीटी होगा, और उसके बाद मेंस का आठों कॉपी छह कॉपी बना पड़ा है और पहले से उसका रिवीजन और फिर क्वेश्चन आंसर, तो एक ही बार में हो जाएगा। नहीं तो अभी से लेकर के अगले सितंबर तक एक साल तक पीटी पढ़ें और उसके बाद फिर चार महीने में मेंस नहीं हो पाएगा, नहीं। तो ये टाइम मैनेजमेंट एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, अगर इसमें नहीं समझ में आया हो तो फिर पूछिएगा। ये जो BPSC 70 वाले लोग हैं वो क्या करें, क्योंकि अब तो डेट अब तो आ जाएगा, इक्कीस दिन का टाइम देने जा रहा है, पता नहीं क्यों नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, भैया दे दो दो हज़ार, दो हज़ार वैकेंसी दे दो, बच्चे इसी का इंतजार कर रहे हैं। नहीं पता नहीं क्यों नहीं वैकेंसी, नोटिफिकेशन तो आ जाना चाहिए था, फ्राइडे सैटरडे को ही आ जाना चाहिए था, है? फिर से पीटी का डेट एक्सटेंड होगा, लेकिन पीटी के डेट के साथ देखो एक्सटेंड करने में इनको बहुत रिस्क है। अगर ये दिसंबर ले जाते हैं तो 10 लाख लोगों का सीट मैनेज करना इनके लिए मुश्किल होगा। अगर ये दिसंबर ले जाते हैं तो दिसंबर ले जाते हैं तो मेंस फिर उधर अप्रैल चला जाएगा। ऐसे दो पार्ट में एग्जाम लेंगे, दो पेपर करके, ऐसा भी कर सकते हैं। खैर तो आपको देखो अब ये जो डेट बढ़ रहा है इससे परेशान होने के बदले अगर क्या माने इसमें कितने लोग हैं जिनको लगता है कि मैं तैयार हूं, हाँ माने ये चीज अपने अंदर में ले लीजिए कि मैं तैयार हूं, क्योंकि इसके बाद ये ऑप्शन नहीं बचता है कि सर ये छूट गया, वो गलत हो गया, ये गलत हो गया। इस एग्जाम में इस बात का कोई एक्सक्यूज नहीं है। जो इकहत्तर वाले लोग हैं उनके लिए तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन जो सत्तर की तैयारी कर रहे हैं और अभी भी कुछ कमी अगर दिख रहा है और उस आधार पर रिजल्ट अगर नहीं होता है तो ये बहुत दुर्भाग्य की बात है। फिर अगर इस बार नहीं हुआ तो फिर तैयारी क्या करना होगा, माने इतना हार्ड डिसीजन लेना पड़ेगा, क्योंकि हमें लग रहा है कि लास्ट होते होते ये पच्चीस सौ सत्ताईस सौ के आसपास ये सीट जाएगा टोटल, और पच्चीस सौ सत्ताईस सौ सीट जाने का मतलब हुआ कि कम से कम पैंतीस से चालीस हजार पीटी का रिजल्ट आएगा, और पैंतीस सौ चालीस हजार रिजल्ट आने का मतलब ये हुआ कि ये कट ऑफ जो लड़कियों का कट ऑफ जो 84 दिखाई दे रहा है ये कहीं 78 और 76 के आसपास आ जाएगा।
ठीक है, कट ऑफ नीचे जाएगा, और कट ऑफ नीचे जाएगा तब चालीस हजार लोगों का होगा, और चालीस हजार लोगों का होगा तो फिर उसका मेंस और फिर उसके बाद इंटरव्यू। क्योंकि बीपीएससी, यही सदी मैं बता रहा हूं कि जब बीपीएससी चौंसठवीं का में टोटल चौदह सौ संतावन सीट था तो तीस हजार रिजल्ट आया था, अट्ठाईस की तीस हजार रिजल्ट आया था बीपीएससी चौंसठ में, ठीक है, हाँ इतना रिजल्ट आया था मैं पीटी का। और उसके बाद मेंस का आया था, मेंस में भी रिजल्ट आया था और सात आठ हजार की, की, की पैंतीस सौ कितना आया था, पैंतीस सौ की छत्तीस सौ रिजल्ट आया था, एक डेढ़ महीना एग्जाम उसका इंटरव्यू हुआ था। तो बीपीएससी सत्तर वाले लोगों के लिए बस यही है कि अब डेट डेट टलता है, ठीक है, तो अपना मैंने पढ़ाई को दोनों पार्ट में, ये जो आठ सेक्शंस हैं, आठ सेक्शंस का, लेकिन अब एक ही चीज़ है कि जो सीनियर लोग हैं वो अपने आप को किसी उसमें ना रखें। कहा जाता है कि अपने को सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मोड में रखने के बदले आप अपने आप को पेपर से संपर्क में रखिए, माने क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, क्योंकि यही आपको आपकी कमी से, से जोड़े रखेगा। अगर क्वेश्चन प्रैक्टिस आप नहीं कर रहे हैं तो फिर आप अपने साथ न्याय, क्योंकि टाइम है और केवल क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं होने के कारण आप अपनी कमी पता नहीं कर पा रहे हैं, और कमी नहीं पता कर पा रहे हैं तो इसका नुकसान क्या हो जाएगा कि आपकी कमी दूर नहीं होगी, और कमी दूर नहीं होगी तो फिर रिजल्ट नहीं होगा। तो इसलिए अपने साथ थोड़े र्यूड होते हुए, कठोर होते हुए क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए सबसे अच्छा जो किताब हो सकता है वो जो अरिहंत वगैरह है, अरिहंत में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, जैसे आपका जो इसमें यूपी भी है, एमपी भी है, राजस्थान भी है, जेपीएससी भी है, बिहार भी है, और उसका सबसे अच्छा तरीका होता है कि उसके ऊपर कोई पेज रख दीजिए और क्वेश्चन को कर लीजिए अपने पेपर पे और फिर उसको आगे खसका लीजिए। कई जगह पे तो है कि साथ में क्वेश्चन दिया भी नहीं गया है, लास्ट में क्वेश्चन है। अगर साथ साथ क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन है, क्वेश्चन उसका आंसर और उसका एक्सप्लेनेशन साथ साथ है, तो उसके ऊपर कॉपी रख दीजिए। क्वेश्चन को किया, एक नंबर क्वेश्चन किया, उसका आंसर उसको खसका करके देख लिया, गलत की सही, फिर दूसरा नंबर किया, फिर खसका करके देख लिया, फिर तीसरा नंबर किया, ऐसे, ठीक है। कमरे पे डेली कम से कम बीस पच्चीस पचास क्वेश्चन का प्रैक्टिस, जो पढ़िए उसका प्रैक्टिस करिए तब जा करके। और सौ से कम अगर कटअप हो रहा है, कोई भी आप लेते हैं, जैसे मान लो हमने बीस क्वेश्चन का प्रैक्टिस किया, बीस क्वेश्चन का प्रैक्टिस किया, अगर इसमें से हमारा अगर पंद्रह क्वेश्चन से कम सही हो रहा है तो रिस्क है। पंद्रह क्वेश्चन का मतलब यह हुआ कि डेढ़ सौ में कितना हुआ, नाइन्टी। तो अगर पंद्रह क्वेश्चन से कम सही हो रहा है तो रिस्क है फिर, माने सेवेंटी फाइव परसेंट से कम सही नहीं होना चाहिए, इतना होना चाहिए।
ठीक है, तो ये क्वेश्चन प्रैक्टिस BPSC जो 70 के लिए है उनका एक ही उपाय है, बस पढ़िए क्वेश्चन प्रैक्टिस, पढ़िए क्वेश्चन प्रैक्टिस। यहाँ अपने आप को मत छुपा के रखिए। कहा जाता है इसलिए अभी भी टाइम है, जितना बेइज्जत होंगे बाद में इज्जत मिलने के चांसेस उतने ही बढ़ जाएंगे। ये मत सोचिए कि आपका भेद खुल जाएगा। और ये सब बाहर में जो टेस्ट पेपर होते रहते हैं ये सब बहुत नहीं देना चाहिए, क्योंकि इस टेस्ट पेपर का कोई औचित्य नहीं होता। इसमें जो क्वेश्चन क्यों शामिल कर रहे हैं इसका कोई औचित्य नहीं होता है। ठीक है, कई पेपर एक सुने थे कि पटना के एक हैं, उनका पेपर था 33% क्वेश्चन सही हुआ। अब जब आपका मान लीजिए आप बेस्ट ऑफ प्रिपरेशन के बाद अगर आपका 33% क्वेश्चन सही हो रहा है तब तो बहुत ज्यादा फिर डिस्करेजिंग हो जाएगा वो। नहीं, ये इस चक्कर में मत पड़िए। जो कहा जाता है कि घाव का इलाज कैंसर की दवा से नहीं होता है, यहाँ रेलेवे-, माने कहा जाए रेलेवेंट कंटेंट और रेलेवेंट क्वेश्चन जो BPSC के स्टैंडर्ड पर चीजें हो तभी उसी को प्रैक्टिस करिए। ठीक है, बहुत ज्यादा दूर भी जाने की, बहुत गहराई में जाने की भी जरूरत नहीं है। माने सावधानी मत, सावधानी मत हटाइए। BPSC की जरूरत को पहचानते हुए प्रैक्टिस करिए। उससे ज्यादा जाकर के अब मसाले किस भारत में मसालों का व्यापार किस किस बंदरगाह से होता था और उस लेवल पे जाकर के अगर घुस घुस के एक एक चीज को अगर देख रहे हैं तो बहुत सारी अच्छी चीजें जहां पर आपको जाना चाहिए था वो छूट जाएगा और वो अच्छा नहीं रहेगा। तो थोड़े सावधान रह करके और जरूरत के अनुसार ही प्रैक्टिस करिए।